Hi guys, welcome to BTS Bridge to Success में आप सभी लोगों का स्वागत है। कैसे हैं आप सब लोग? I think and I hope शानदार, जानदार और एज यूजुअल जबरदस्त होंगे आप लोग। इंट्रोडक्शन टॉपिक लगभग खत्म हो चुके हैं और मैं shear force bending moment diagram आज स्टार्ट करने वाला हूं। ये एक तरीके से शुरुआत है स्ट्रक्चरल एनालिसिस का, जो आपके पास 16, 17, 18, 18, 19, 20 लेक्चर है। ये कंटिन्यूअसली स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम हम लोग करते रहेंगे, स्ट्रेस स्ट्रेन पढ़ते रहेंगे, प्रिंसिपल स्ट्रेस पढ़ेंगे, कंटिन्यूअसली चलता रहेगा ऊपर। और parallelly bending moment diagram, shear force diagram, indeterminacy, determinacy, deflection और उसके बाद फिर फिक्स्ड बीम, फिर कंटिन्यूअस बीम, मतलब सोम के बाद स्ट्रक्चरल एनालिसिस का एक तरीके से स्टार्टिंग पॉइंट मैं ले रहा हूं यहां से। और shear force bending moment diagram ये पैरेलल चलता रहेगा कंटिन्यूअसली, ठीक है। थोड़ा सा पैटर्न मेरा अलग है पढ़ाने का, लेकिन कोई बात नहीं, आपको बस पढ़ते चले जाना है। Shear force bending moment diagram जो है ना, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और जितने बच्चे मेरे पास कॉल करते हैं, मैक्सिमम बच्चों का इसमें एक मेजर डाउट है कि सर BMD SFD ढंग से बनता नहीं है। मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि जब आपका लेक्चर ये खत्म होगा BMD SFD, तो आप किसी भी लोडिंग डायग्राम का BMD और SFD बनाने के काबिल होंगे। दूसरी चीज, मैं थोड़ा सा इसको अपने तरीके से इसको ढाल के लेके चलूंगा, ना तो बुक किस लैंग्वेज में लेके चलूंगा, ना तो इसको पूरा का पूरा कहीं ना कहीं का कॉपी करूंगा। मैं इसको अपने ही स्टाइल में स्टार्ट करूंगा और बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करके हम लोग हीरो लेवल पे पहुंच जाएंगे। That is zero to hero, ठीक है। जीरो कहने का मतलब क्या है कि बिल्कुल बेसिक लेवल से, बिल्कुल बेसिक लेवल से। उसके बाद दूसरा डाउट हमारे पास आता है बच्चों का कि स्ट्रक्चरल एनालिसिस में तो काफी डाउट होते हैं। अब कुल मिलाकर के देखो, कहीं भी चीजों का किसी भी तरीके से अगर एक जगह पे प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है तो एज अ टीचर मैं उस प्रॉब्लम का बेस पे जाता हूं, जड़ के ऊपर जाता हूं कि हमें ये जनरेट हो क्यों रहा है। जैसे बच्चों का जो डाउट है ये स्ट्रक्चरल एनालिसिस में, shear force bending moment diagram में, ये सब में डाउट क्यों हो रहा है, डिफ्लेक्शन के टॉपिक में डाउट क्यों हो रहा है। तो कुल मिलाकर के अगर मैं बात करूं तो मेरा एनालिसिस है कि हमें बेसिक चीज को लैक करना, करने के वजह से हम लोग का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पाता है। बेसिक चीज क्या है, उस चीज को आज थोड़े से स्टार्ट करेंगे कि स्ट्रक्चर में और सिस्टम में या स्ट्रक्चरल में या कोई भी मेंबर जो होता है वो किस चीज के ऊपर डिपेंडेंट है, किस चीज के ऊपर सपोर्टेड है, कैसा मेंबर होना चाहिए, ये सब चीजों के ऊपर हम लोग आज बात करने वाले हैं। इसको बड़े ध्यान से आप देखिएगा। BMD SFD हम लोग पढ़ते क्यों हैं, इसका एक एनालिसिस करने का एक जरिया है। कोई भी सिस्टम हमारे पास है, कोई भी बीम है, कोई भी फ्रेम है, कोई भी स्ट्रक्चरल एलिमेंट है हमारे पास, उसका रियल एनालिसिस करना चाह, चाह रहा हूं कि यहां पे इस सिस्टम में शियर फोर्स का वेरिएशन कैसे हो रहा है, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का वेरिएशन कैसे हो रहा है। अगर एक पर्टिकुलर लेंथ का कोई मेंबर है, इसमें मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कहां पे जनरेट हो रहा है, कितना जनरेट हो रहा है, उसी के हिसाब से हम स्ट्रक्चरल को, उस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर को डिजाइन करने वाले हैं। इसीलिए हम लोग बेंडिंग मोमेंट डायग्राम और शियर फोर्स डायग्राम हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं। एक तरीके से मैं जो पैटर्न इसको लेके चल रहा हूं ये अब कंटिन्यूअसली चलता रहेगा जब तक स्ट्रक्चरल एनालिसिस में हम लोग घुसेंगे नहीं और वहां पे moment distribution method, slope deflection method, ये सब करके पूरा का पूरा कैनीज मेथड, ये सब करने के बाद हम लोग इसको बाइंड अप करेंगे। मतलब shear force bending moment diagram अब ये लंबा सा चलने वाला है और स्ट्रक्चर को भी हम लोग इसी में पूरा से पूरा कवर करेंगे। अभी हम लोग बात करेंगे कि इसमें हम लोग करेंगे क्या-क्या। Shear force bending moment diagram में सबसे पहली बात, और आप लोगों से सबसे पहली बात आगे बढ़ने से पहले मैं रिक्वेस्ट करता हूं, करना चाहता हूं कि जो लोग देख रहे हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप सबसे पहले उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो जो भी अपलोड होता है उसका नोटिफिकेशन आपको आपके पास तुरंत पहुंच जाए। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लास्ट में जाते टाइम लाइक बटन जरूर दबा दीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करने में आप हेल्प कीजिए हम लोग का, क्योंकि हम लोग के पास क्वालिटी है तो हम लोग के पास थोड़ा से मास होने भी जरूरी है, क्वालिटी को स्प्रेड करना जरूरी होता है, ये है, ठीक है।
कुल मिलाकर के हम लोग shear force bending moment diagram का जो पैटर्न है हम लोग बिल्कुल स्टार्ट करेंगे बेस से। जैसे मुझे कुछ पता ही नहीं है, मैं ये सोच करके पढ़ाता हूं कोई भी टॉपिक कि बच्चे को कुछ भी नहीं पता है। पेशेंसली आप पूरा देखिए, तब आकर के आप मेरे से बताइएगा कि सर ये चीज नहीं आ रहा है, चाहे ये चीज आ रहा है, मुझे अच्छा लगेगा। पहले आप पूरे के पूरे ढंग से पढ़ना स्टार्ट कीजिए, उसके बाद कभी भी कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके उस डाउट को क्लियर कर सकते हैं, या गिवन नंबर पे व्हाट्सएप या कॉल करके आप बता सकते हैं कि सर ये मेरे को डाउट हो रहा है। सबसे पहली बात, shear force bending moment diagram में हम लोग करेंगे क्या क्या क्या? सबसे पहली बात, हम लोगों को टाइप्स ऑफ सपोर्ट, कोई भी स्ट्रक्चरल एलिमेंट है वो किसी न किसी रूप में या किसी किस किसी न किसी फॉर्म में स्टेबल है, किसी न किसी फॉर्म में वो किसी न किसी मेंबर से सपोर्टेड है। अब कितने तरह का सपोर्ट होता है हम लोग सबसे पहले उसको देखेंगे, फिर उस सपोर्ट पे रिएक्शन कैसा कैसा जनरेट होता है हम लोग फिर उसको देखेंगे, फिर बीम कैसा होता है उसको देखेंगे। अभी हम लोग शुरुआत के कुछ लेक्चर में हम लोग सिर्फ और सिर्फ बीम के बारे में बात करेंगे। जैसे ही बीम को क्रॉस करेंगे फिर हम लोग फ्रेम भी पढ़ेंगे, फिर बीम भी पढ़ेंगे, फ्रेम भी पढ़ेंगे, दोनों चीज पढ़ेंगे। अभी हम लोग सोम का पोर्शन को कंप्लीट करने के लिए हम लोग सबसे पहले अभी बीम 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 के बारे में हम लोग बात करेंगे कि बीम के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो टाइप्स ऑफ बीम देखेंगे कि कैसा हो रहा है, फिर उसके बाद लोडिंग आ कैसा रहा है, मतलब टाइप्स ऑफ लोड हम लोग देखेंगे। ये मेरा आज पूरा का पूरा लेक्चर कवर करना इस पे है कि हम लोग के पास टाइप्स ऑफ लोड क्या है, टाइप्स ऑफ बीम क्या होने वाले हैं और टाइप्स ऑफ सपोर्ट क्या होने वाले हैं और उनका काम क्या है। जहां तक मुझे याद आता है कि हम लोग जब बीटेक कर रहे होते हैं तो हम लोग टाइप्स ऑफ सपोर्ट देख करके घबरा जाते हैं। टाइप्स ऑफ सपोर्ट अगर कहीं पे गोल गोल दिखता है तो हम लोग रोलर नहीं पहचान पाते हैं, अगर डायरेक्ट हिंज दे दिया है तो हम लोग हिंज का बेसिक फंक्शन नहीं जान पाते हैं, और फिक्स दे दिया तो हम लोग फिक्स का बेसिक फंक्शन हम लोग नहीं जान पाते हैं कि क्या हो रहा है, उसी में कंफ्यूजन रहते हैं। डर तो तब और लगता है कि जब सिंपल बीम दिया रहता है तो हम संभाल लेते हैं, बीम के अंदर कुछ ऐसा गोल सा दिख जाए, हिंज सा दिख जाए, अब क्या होता है हम लोग लेक्चर के बाद अंदर देखते जाएंगे। पहले तो जो जनरेट होता है उसको हम देसी भाषा में समझा रहे हैं कि जनरेट क्या होता है, डाउट क्या होता है बच्चों के माइंड में। तो जब अंदर बीम के इंटरनल पोर्शन में कहीं पे कुछ ऐसा दिख जाए, हिंज जैसा, रोलर जैसा, तो हम लोग घबरा जाते हैं, अब हम लोग करें तो करें क्या, अब इसको झेले झेले कैसे।
अब ये सब के बारे में हम लोग इस लेक्चर में देखेंगे कि होता क्या है ये सब और इसका काम क्या है और इसके प्रेजेंस के वजह से इफेक्ट क्या चीज के ऊपर कितना पड़ता है, ये सब चीजों हम लोग देखेंगे। दूसरी बात, ये सब पूरा कवर हो जाएगा, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि bending moment diagram, bending moment, shear force और लोडिंग डायग्राम का, ये तीनों का इंटर रिलेशनशिप देखेंगे। फिर BMD जनरेट कैसे होता है, शियर फोर्स जनरेट कैसे होता है, हम लोग ये देखेंगे। फिर थर्ड लेक्चर में हम लोग बारी-बारी से फिर कंटिन्यू, कंटिलीवर बीम का एनालिसिस करेंगे, उसका हम लोग रिएक्शन निकालना स्टार्ट करेंगे, शियर फोर्स निकालना स्टार्ट करेंगे, बेंडिंग मोमेंट निकालना स्टार्ट करेंगे। फिर इन सब चीजों को रिप्रेजेंटेशन डायग्रामेटिक रूप में लेके आएंगे, that is shear force diagram and that is bending moment diagram. दूसरा चीज पे फिर से हम लोग जाएंगे सिंपली सपोर्टेड बीम पे। सिंपली सपोर्टेड बीम में फिर रिएक्शन निकालना स्टार्ट करेंगे, फिर शियर फोर्स डायग्राम बनाना स्टार्ट करेंगे, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम, फिर ओवरहैंग बीम के ऊपर आएंगे, उसके लिए भी हम लोग इन सब चीजों के ऊपर काम करना स्टार्ट करेंगे, रिएक्शन निकालना स्टार्ट करेंगे, शियर फोर्स डायग्राम निकालना स्टार्ट करेंगे, बनाना स्टार्ट करेंगे और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम भी हम लोग निकालना बनाना स्टार्ट करना स्टार्ट करेंगे। क्लियर है? ये सब करने के बाद हम लोग थोड़े से इसको अपर लेवल पे लेके जाएंगे। हम लोग शुरुआत से और ज्यादातर लेवल में यही देखने को मिलते हैं कि आपके पास लोडिंग डायग्राम दिए जाते हैं, आप उसका बेंडिंग मोमेंट डायग्राम और शियर फोर्स डायग्राम बनाते हो। हम लोग 3 से 4 क्वेश्चन खतरनाक वाले ऐसे भी करेंगे जहां पे हम लोगों को बेंडिंग मोमेंट डायग्राम दिए जाएंगे, उस बेंडिंग मोमेंट डायग्राम से हम लोगों को शियर फोर्स डायग्राम और लोडिंग डायग्राम बनाना है। मतलब अगर हमारे पास बेसिक कॉन्सेप्ट है तो हम लोग थोड़ा सा उल्टा भी उसको करने की कोशिश करेंगे कि उल्ट करके हम लोग करते हैं तो क्या कॉन्सेप्ट हमारा मैच होता है कि नहीं होता है। तो ये सब चीजों के ऊपर प्रैक्टिस करने के बाद ये सब जो सिस्टम होते हैं, ये सोम में एनालिसिस जनरली इसलिए होते हैं कि ये सारे के सारे सिस्टम जो हैं डिटर्मिनेट सिस्टम है, डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर है। अब डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर क्या होता है ये सब हम लोग आज के लेक्चर में देखेंगे, थोड़ा सा डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर क्या होता है। और जो फिर और भी बीम होते हैं, फिक्स्ड बीम होते हैं, कंटिन्यूअस बीम होते हैं। अब ये सब का एनालिसिस हम लोग Strength of Materials में नहीं कर पाते, वो पार्ट हमारा स्ट्रक्चरल एनालिसिस का जाता है। क्यों जाता है ये आज हम लोग देखेंगे कि क्यों जाता है। हम लोगों ने सोम में स्टार्ट किया था तो वहां पे हम लोग देखे थे कि एक टर्म्स हम लोग देखे थे इक्विलिब्रियम इक्वेशंस।
जब टू डायमेंशनल कंडीशन होता है, that is called as plane condition या टू डायमेंशनल कंडीशन, वहां पे इक्विलिब्रियम इक्वेशंस जो जनरेट होते हैं या पाए जाते हैं या हमारे पास होते हैं, that is three equilibrium condition. That is first of all summation of F x is equals to zero, summation of F y is equals to zero and summation of M z is equals to zero या m is equals to zero. अगर यही चीज थ्री डायमेंशनली आता है तो हम लोग यहां पे छह इक्विलिब्रियम इक्वेशन के बारे में बात करते हैं। Summation of fx is equals to 0, summation of fy is equals to 0, summation of fz is equals to 0, summation of fx is equals to mx is equals to 0, summation of my is equals to 0, summation of mz is equals to 0. छह इक्विलिब्रियम कंडीशंस आते हैं। इसी के बेस पे नंबर ऑफ अननोन रिएक्शंस के बारे में हम लोग जानना स्टार्ट करते हैं। फिर इन दोनों का डिफरेंशिएट करते हैं, number of unknown reactions minus number of equilibrium equations, तो हम लोग के पास जो आता है वो डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेसी आता है। इस टॉपिक में हम लोग थोड़ा सा बात करना स्टार्ट करेंगे डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेसी का, ताकि हम लोग समझेंगे थोड़ा सा कि जो हम लोग यूज करते हैं कैंटिलीवर बीम, हम लोग यूज करते हैं सिंपली सपोर्टेड बीम, हम लोग यूज करते हैं ओवरहैंग बीम, ये तीनों बीम जो है वो डिटर्मिनेट बीम है और स्टेबल है कि नहीं है ये भी हम लोग देखेंगे। मतलब ये दोनों वर्ड मैं पहले ही बोला था कि Strength of Materials में स्टेबिलिटी, स्टिफनेस और क्या मैंने बोला था, स्टिफनेस, स्टेबिलिटी और क्या मैंने बोला था, शियर स्ट्रेंथ या स्ट्रेंथ, ये थ्री एस के ऊपर पूरा का पूरा Strength of Materials डिफाइन होता है। तो हम लोग देखेंगे कि इन सब का यूज करने के बाद क्या जरूरत पड़ता है, क्यों हम लोग यहां पे फिक्स्ड बीम का एनालिसिस नहीं कर पाते हैं, कंटिन्यूअस बीम का एनालिसिस हम लोग नहीं कर पाते हैं, प्रॉप्ड कैंटिलीवर का एनालिसिस हम लोग यहां पे नहीं कर पाते हैं, और कैसे करना होगा हम लोग को, ये सब हम लोग आज देखेंगे, शुरुआत करेंगे कि क्या है। इसलिए चीजें बहुत देर तक चलने वाली है, इसको पैरेलली मैं स्टार्ट किया हूं, इसमें प्रैक्टिस बहुत मांगता है। ये मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि जितना मैं कराऊंगा प्रैक्टिस मैं इतना कराऊंगा कि आपको कहीं और करने की जरूरत पड़ेगी ही नहीं, लेकिन आपको साथ-साथ प्रैक्टिस करना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग इसको कई जगह पे मैं देखा हूं बोला जाता है माइक्रो सेकेंड में आप रिएक्शन निकालोगे, हालांकि जो बोलते हैं माइक्रो सेकेंड में उनको खुद ही निकालने में एक मिनट लगता है। तो हम लोग ये सब बातों पे ध्यान नहीं देंगे। और कहीं चीजें होती है Strength of Materials में जुगाड़, जुगाड़ पे हम लोग काम नहीं करेंगे। हम लोग इतना प्रैक्टिस करेंगे कि हमारा अगर माइंड कंफ्यूज कर रहा है तो हमारा कलम भी पेन जो है ना वो लिख दे, या पेन डिसमिस कर रहा है तो मेरा दिमाग याद करे कि हाँ ये चीज हो रहा है। हम लोग प्रैक्टिस से करेंगे और प्रैक्टिकली समझने की कोशिश करेंगे कि क्या है।
तो ना तो हम फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड में कर पाएंगे, ना तो हम जुगाड़ से करेंगे। हम लोग हाईली कंसेप्चुअल को पूरा का पूरा कवर करने वाले हैं इस लेक्चर में, ठीक है। तो मैं स्टार्ट करता हूं SFD and BMD का इंट्रोडक्शन। सबसे पहली बात, SFD and BMD shear force diagram and bending moment diagram. अब ये जो बातें हैं, शियर फोर्स जनरेट कैसे होता है, ये बातें हम लोगों ने देख चुके हैं। बेंडिंग मोमेंट कैसे जनरेट होता है ये भी हम थोड़ा सा समझे हैं। बाकी इन दोनों बात के ऊपर हम लोग और भी आएंगे बाद में और डिटेल से बातें करेंगे। सबसे पहले कोई भी स्ट्रक्चर है, मान लीजिए मेरे रूम में अभी अब जहां पे मैं खड़ा हूं उसके चारों तरफ मैं अगर देखता हूं तो मुझे दिख रहा है कि कॉलम है, और मुझे दिख रहा है कि बीम है, और मुझे दिख रहा है स्लैब है। कॉलम भी किसी न किसी तरीके से किसी न किसी मेंबर पे सपोर्टेड है, बीम भी किसी न किसी कंडीशन में किसी न किसी टाइप के सपोर्टेड कंडीशन में है, और स्लैब भी किसी न किसी टाइप पे किसी न किसी कंडीशन में सपोर्टेड कंडीशन में। इसीलिए स्टार्टिंग ही होता कि बिना सपोर्ट के मैं भी खड़ा हूं तो कोई ना कोई सपोर्ट रिएक्शंस मुझे मिल रहे हैं तभी मैं खड़ा हूं। अब यहां से एक बेसिक फंडा मैं बताता हूं कि सपोर्ट करता क्या है। जैसे मैं बोल रहा हूं कि मुझे सपोर्ट की जरूरत है, मैं ऐसे करके गिरना स्टार्ट कर दिया और इसके ऊपर मुझे सपोर्ट लेना है, मैं ऐसे करके खड़ा हो गया, मुझे इसके थ्रू सपोर्ट लेना है। अगर मैंने इसके ऊपर लोड लगाना स्टार्ट किया और ये मुझे सपोर्ट नहीं कर रहा है, इस मेरे लोड के वजह से ये सेक्शन या मेंबर गिर जाए, तो ये मुझे क्या रिएक्शन दिया, क्या मुझे सपोर्ट किया, क्या नहीं किया। या तो फिर ये मैं फोर्स लगाऊं और अगर ये जीवित प्राणी है, जिंदा है, और मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा फोर्स लगाया, ये गुस्से में मेरे ऊपर ज्यादा फोर्स लगा दे, क्या ये भी स्टेबिलिटी कंडीशन है क्या? नहीं है। क्या ये स्ट्रेंथ शो कर रहा है क्या? नहीं कर रहा है। जो चीज को सपोर्ट करना है उसके ऊपर ये रिएक्शंस ज्यादा दे दिया, ये तो फेल कर ही दिया। तो कभी भी एक रिएक्शन वर्ड जो आता है, हम लोग यहां से एक चीज समझेंगे कि किसी भी सपोर्टिंग कंडीशन पे रिएक्शंस जो आता है, आपको यह समझना है कि रिएक्शन वो रिएक्शन होता है या रिएक्शन वो चीज होता है उस जगह पे वो चीज नहीं हुआ है। थोड़ा सा बातें समझने में थोड़ी सी दिक्कत होगी। मैंने बोला कि मैंने इसके ऊपर फोर्स लगाया, किस तरह से? मैंने इस तरीके से धक्का देने वाला फोर्स लगाया, ये सेक्शन जो है ये पीछे नहीं गया है, इसका मतलब मेरे फोर्स को ये क्या कर लिया, रिएक्ट किया। मेरे फोर्स को इसने क्या किया, रेसिस्ट किया। तो मेरे फोर्स के वजह से ये इसका मूवमेंट नहीं हुआ और मैं भी गिरा नहीं, तो मेरे फोर्स को रेसिस्ट करने के लिए उसने भी मेरे हाथ के ऊपर कम से कम बराबर फोर्स लगाया है, तभी इस सेक्शन का मूवमेंट नहीं हुआ है। जैसे एक दरवाजा है, मान लीजिए इस तरीके से, मान लीजिए यहां पे हिंज है, मैंने इसके ऊपर फोर्स लगाया खींच के, तो ये खिंचा नहीं रहा है। मैं ये दरवाजा है, मैंने इसको इस तरीके से खींचने की कोशिश किया, नहीं खींचा है, लेकिन इसको मैंने बेंड करने की कोशिश किया तो दरवाजा क्या हो गया, बेंड हो गया है। इसका मतलब क्या है, जब मैंने फोर्स लगाया बेंड हो गया, तो उसने कोई काम किया क्या, रिएक्शन किया क्या? ये बातें तो मैंने सबसे फर्स्ट क्लास में समझाया था कि रिएक्शन क्या है, रेसिस्टिविटी क्या है, रेसिस्टेंस फोर्स क्या है। तो सपोर्ट जानने के लिए हम लोग को सबसे पहली चीज यही जानना है कि कौन सा सपोर्ट कौन-कौन से फोर्स को रेसिस्ट करता है, और जो रेसिस्ट करता है, जितना फोर्स, जिस अमाउंट को फोर्स को रेसिस्ट किया है, वही उसका रिएक्शन फोर्स कहलाता है। सबसे पहली बात समझ-, समझिएगा। तो मैं यहीं से स्टार्ट करता हूं कि सबसे पहले मुझे, मुझे नहीं पता कि बीम है कि नहीं है। पहली बात तो मैं ये सोचूंगा कि मेरे माइंड में आएगा कि बीम मुझे बनाना है, तो मेरे से कोई पूछेगा कि बीम को रखोगे कहां, तो कोई ना कोई सपोर्ट कंडीशन चाहिए। ये वो सपोर्ट सिंपल सपोर्ट चाहिए, हिंज चाहिए होगा या फिक्स कर देंगे, कैंटिलीवर होगा, कुछ भी तो होगा ना। तो सबसे पहले हम लोग को समझना है टाइप्स ऑफ सपोर्ट क्या है, ठीक है। तो मैं हेडिंग डालता हूं यहां पे टाइप्स ऑफ सपोर्ट, बड़े आराम से आपको देखना है टाइप्स ऑफ सपोर्ट। कहानी लंबी चलेगी थोड़ी सी आज, आराम से समझिएगा। Type of support, types of support हम लोग देखेंगे। सर ये किसमें, सबसे पहले मैं देख बताऊंगा कि टू डायमेंशनल कंडीशन में देखना चाह रहा हूं कि टाइप्स ऑफ सपोर्ट क्या है। सबसे पहली बात मैं यहां पे लिखता हूं, फर्स्ट सपोर्ट के बारे में मेरे को ध्यान आता है तो सबसे पहले क्या आता है, फिक्स्ड सपोर्ट। क्या है, फिक्स्ड सपोर्ट। फिक्स्ड सपोर्ट, या इसको हम लोग बोलते हैं बिल्ट इन सपोर्ट। क्या बोलते हैं, बिल्ट, बिल्ट इन सपोर्ट, या हम लोग इसको बोलते हैं रिजिड सपोर्ट। बड़े ध्यान से देखिएगा, रिजिड सपोर्ट। मैं आपसे प्रोमिस तो किया ही हूं कि जब मेरा लेक्चर खत्म होगा तो आप कोई सा भी बुक का, कोई सा भी एग्जाम का, कोई सा भी क्वेश्चन बनाने के काबिल हो जाओगे, without any hesitation, without any क्या होगा, समय बर्बाद किए बगैर। तो रिजिड सपोर्ट, रिजिड सपोर्ट या बिल्ट इन सपोर्ट, ठीक है। अब बड़े ध्यान से देखिएगा कि फिक्स्ड क्या है। सबसे पहली बात, अब यहां पे हम लोग थोड़े से चर्चा करना स्टार्ट करेंगे। फिक्स्ड का मतलब क्या है, इस तरीके से जनरली बुक में रिप्रेजेंट होंगे। बाकी फिक्स्ड का मतलब क्या है, पकड़ा हुआ, उसका कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है। ये जो सपोर्ट है, सबसे पहली बात देखिएगा, हम लोग दो तरीके से इसको देखना स्टार्ट करेंगे। कोई लोड इस तरीके से लग सकता है या कोई लोड इस तरीके से लग सकता है। अब ये दोनों लोड का कारनामा क्या-क्या है, यहीं से स्टार्ट होता है स्ट्रक्चरल एनालिसिस का बेसिक कॉन्सेप्ट की हो क्या रहा है। बड़े ध्यान से देखिएगा, ये कोई सेक्शन है, ये कोई सेक्शन था जिसके ऊपर इंक्लाइंड लोड मैंने लगा दिया P। तो हम लोग इंक्लाइंड लोड P लगाते हैं थीटा से, तो सबसे पहले इसको दो कंपोनेंट में हम लोग क्या करते हैं, ब्रेक डाउन करते हैं। जिसके साथ थीटा बनाता है that is P cos theta, और जिसके साथ नहीं बना रहा है that is P sine theta. और यहां पे अगर रिजिड सपोर्ट है या फिक्स सपोर्ट है, तो फिक्स सपोर्ट के नाम ही है फिक्स, ना तो ये वाले सपोर्ट के ऊपर, ना तो इस फोर्स के वजह से ये तो एक्स डायरेक्शन वाई डायरेक्शन में कोई मूवमेंट होगा, ना तो एक्स डायरेक्शन में मूवमेंट होगा, ना तो ये बेंड करने वाला है। ऐसे सपोर्ट को हम लोग बोलते हैं फिक्स सपोर्ट। सबसे बड़ी बात समझिएगा ध्यान से, तो यहां पे ये वाले सपोर्ट किन किन फोर्स को रेसिस्ट किया है, दैट इज अ रिएक्शन। तो बोला जाता है कि रिजिड सपोर्ट या फिक्स सपोर्ट के पास थ्री रिएक्शंस अवेलेबल होते हैं। क्या होते हैं? थ्री रिएक्शन अवेलेबल होते हैं। बड़े ध्यान से देखिएगा, रिएक्शन नंबर फर्स्ट कि सबसे पहले मुझे ये फोर्स को रेसिस्ट करना होगा, तो एक रिएक्शन इधर से लगेगा, that is called as R X. R का मतलब रिएक्शन, डायरेक्शन एक्स है तो आर एक्स लिख दिया। इसको कहीं कहीं पे एच ए भी मिलेगा, ए पॉइंट के ऊपर काम कर रहा है, हॉरिजॉन्टल रिएक्शंस को रिप्रेजेंट कर रहा है, इसलिए एच ए भी या आर एक्स भी मिल सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। इस फोर्स को रिएक्शन देने के लिए, इस फोर्स को रेसिस्ट करने के लिए ये वाले सिस्टम का मूवमेंट नहीं होना चाहिए, स्टेबल होना चाहिए। तो एक फोर्स यहां से हम लोग के पास ये मिलेगा, दैट इज आर वाई, या इसको हम लोग बोलते हैं वी ए। ए पॉइंट पे वर्टिकल रिएक्शन है। मैं किसी चीज के ऊपर धक्का मार रहा हूं, फोर्स लगा रहा हूं, ना तो ये इधर खिसक रहा है, ना तो ऊपर नीचे आ रहा है, ना तो ये बेंड हो रहा है, दैट इज द रिएक्शन. मतलब समझ में आ गया होगा कि किसी भी फोर्स के वजह से, किसी भी लोड के वजह से इस सेक्शन पे कोई भी मूवमेंट नहीं हो रहा है। इस फोर्स की वजह से यहाँ पे कोई भी मूवमेंट नहीं होगा, हो रहा है, मोमेंट नहीं हो रहा है, इसका मतलब एक रिएक्शन ये भी लगाया होगा, that is M, that is M at A, A point पे ए है। This is the reaction. इसका मतलब एट फिक्स्ड एंड पे जो रिएक्शंस जनरेट हुए, कितने रिएक्शंस जनरेट हुए? 3 रिएक्शन। यहां पे at fixed point, at fixed point, fixed point या fixed support, at fixed support 3 reaction R X and R Y and M, M at A, ये 3 रिएक्शंस हुए। That is a reaction. R X, R Y and M A, ये क्या है? रिएक्शन है। कितने maximum reaction? This is the maximum reaction है। अब मैक्सिमम वर्ड को यहां पे थोड़े से और एलोबोरेट करेंगे। मान लीजिए किसी सपोर्ट के ऊपर, ये फिक्स सपोर्ट है और इसके ऊपर लोड सिर्फ और सिर्फ वर्टिकल फोर्स लग रहा है, तो यहां पे रिएक्शंस की जरूरत कितनी है? रिएक्शंस यहां पे ये वाले फोर्स को अगर मैं तोड़ता हूं तो इस फोर्स को रेसिस्टेंस करने वाला ये, ये मोमेंट नहीं हो रहा है, दैट इज वी ए या आर वाई, और इस फोर्स के वजह से मोमेंट, तो इसके वजह से एक और मोमेंट, ये मोमेंट एम एट ए, ये फोर्स तो है ही नहीं, तो रिएक्शंस तो हुआ ही नहीं। तो इस टाइम पे एक्टिव रिएक्शंस कितने हैं? 2 रिएक्शंस एक्टिव हैं, तीसरा एक्टिव है ही नहीं, इत-, इसका मतलब यहां पे ऑलरेडी क्या है? 0 है। तो एच ए जो है या आर एक्स जो है वो क्या है? 0 रिएक्शंस जनरेट कर रहा है। तो इस तरीके से, इसीलिए यहां पे एक वर्ड है कि मैक्सिमम रिएक्शंस कितना देंगे? 3 देंगे। तो अगर मेरे से कॉमनली कोई पूछता है कि फिक्स सपोर्ट है तो कितने रिएक्शंस जनरेट होंगे मैक्सिमम, तो मैं बोलूंगा 3 रिएक्शंस होंगे। अब देखना यहां से ये चीजें समझ में आएगी थोड़े से और बातें कि जैसे ही आर एक्स जो है ये आर एक्स जनरेट किया तो इस वजह से इसका कोई मूवमेंट नहीं हुआ एक्स डायरेक्शन में, इसका मतलब delta x is equal to क्या हो गया है? 0। आर वाई जो हमने जनरेट किया पी साइन थीटा को बराबर करने के लिए, तो यहां पे डेल्टा वाई क्या हो गया है? 0। और मोमेंट का मतलब थीटा होता है, थीटा से रोटेशन हो रहा है, इसका मतलब यहां पे भी नो रोटेशन है, तो मतलब डेल्टा थीटा जो है वो क्या है? 0 है। डेल्टा थीटा क्या है यहाँ पे? 0 है। अब थीटा क्या है, हम लोग थोड़े थोड़े धीरे धीरे और आगे बढ़ते जाएंगे और चीजें क्लियर होती जाएंगी कि थीटा क्या है। थीटा क्या है कि यहां पे इस तरीके का कोई बेंडिंग मोमेंट नहीं आएगा, तो यहां पे इस तरीके का कोई थीटा जनरेट नहीं होगा, क्योंकि इस सेक्शन का कोई बेंडिंग मोमेंट यहां पे आया नहीं, क्योंकि यहां पे बेंड नहीं हुआ है फिक्स सपोर्ट पे, तो इसीलिए रिएक्शंस जनरेट हुए। ये वाले फोर्स देखना ध्यान से, अब मैं थोड़ा और एनालिसिस कर रहा हूं। ये वाले फोर्स इसको कैसे घुमाने की कोशिश करेंगे, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस मान लीजिए एल है, तो यहां पे इस पॉइंट के वजह से मोमेंट कितना, P इंटू एल, तो यहां पे मोमेंट क्या होना चाहिए, जीरो। तो एक और मोमेंट हमने ऐसा जनरेट कर दिया दैट इज एम ए, और M A is equal to क्या होगा, P इंटू एल। तभी ये वाला स्टेबल हो पाएगा, अगर ऐसा नहीं होगा तो स्टेबिलिटी लॉस कर जाएगा, स्टेबल नहीं होगा। अब ये हम लोग ऐसा चीजें स्टेबिलिटी को इतने आसानी से हम लोग बात नहीं करेंगे। स्टेबिलिटी देखने का अलग-अलग तरीका है। हाँ ये स्टेबल है मैं ये बोल सकता हूं, लेकिन अनस्टेबल कब होगा हम लोग आज सीखेंगे, धीरे-धीरे आगे की बात करते हैं। आपको सिंपल अब समझना क्या है कि अगर कोई मेरे से पूछ रहा है रिएक्शंस कितने होंगे, तो जिस सपोर्ट पे जो चीज नहीं हुआ है, नहीं कौन होने नहीं दिया है, जो सपोर्ट कर रहा था वो होने नहीं दिया है, तो इसका मतलब उसने रिएक्शन हुआ। मैंने फोर्स लगाया इस तरीके से, मेरे ऊपर कोई फोर्स लगाया और मैं अपने रेसिस्टेंस को यूज करके अपने अंदर का ताकत, मैं उसको बेंडिंग नहीं हुआ, इसका मतलब हमने इसके ऊपर क्या किया, रिएक्शन लगाया। हम स्टेबल होना चाहते हैं, अगर मैं ज्यादा फोर्स लगा दूं उसके ऊपर तो वो जो फोर्स लगा रहा है वो अनस्टेबल, हम भी अनस्टेबल। तो इसीलिए यहां पे जो फंडा आएगा स्ट्रक्चरल एनालिसिस में कि आपके ऊपर एक्सटर्नल जो लग रहा है और इंटरनल जो है, या हमने जो रेसिस्टेंस जनरेट किया, रिएक्शन जनरेट किया, वो सबका क्या होना चाहिए, समेशन जीरो होना चाहिए। इसीलिए इक्विलिब्रियम इक्वेशंस जो यहां पे बनते हैं, that is summation of F X is equals to zero, summation of F Y is equals to zero and summation of M at A is equals to zero. ये तीन कंडीशन है। अब देखिए यहां पे summation of F X is equals F X is equals to zero, मतलब आर एक्स इज इक्वल्स टू, मान लीजिए यहां पे फोर्स लग रहा था तो पी, पी कॉस थीटा, ये वाले रिएक्शन को कौन सपोर्ट करेगा, तो आर एक्स इज इक्वल्स टू यहां पे क्या होगा, पी कॉस थीटा। और यहां पे आर वाई, ये पी को कौन रेसिस्ट कर रहा होगा सपोर्ट पे, यहां पे R Y, R Y is equals to P sine theta, और मोमेंट कितना, पी साइन थीटा इनटू ये distance that is M at A, ये कंडीशन एम ए हो जाएगा। तो ये क्या है, तीन रिएक्शन है। आप हमेशा याद रखोगे कि जहां पे कोई भी सपोर्ट कंडीशन है वहां पे अगर कुछ नहीं हो रहा है तो वो रिएक्शंस के थ्रू नहीं हो रहा होगा, वही उसका रिएक्शंस होगा। मतलब हमने हमारे फोर्स के ऊपर कोई, हमारे मेंबर के ऊपर, हमारे कंडीशन के ऊपर कोई रिवर्स कंडीशन में क्या किया है, फोर्स अप्लाई किया है, वही उसको क्या कर रहा होगा, रिएक्ट कर रहा होगा, बैलेंस कर रहा होगा। तो this is the fix support या बिल्ट इन सपोर्ट या रिजिड सपोर्ट। अब दूसरा कंडीशन क्या है, हिंज सपोर्ट के ऊपर हम लोग बात करेंगे। क्या कर रहे हैं, हिंज सपोर्ट।
दूसरा क्या है? हिंज सपोर्ट। बड़े ध्यान से देखना है आराम से, आज पूरा का पूरा स्ट्रक्चरल एनालिसिस का स्टार्टिंग हम लोग कर रहे हैं, ध्यान से देखना है। हिंज सपोर्ट, दूसरा क्या है? हिंज सपोर्ट। क्या है? Hinge support, H I N G, hinge support. Hinge पहली बात तो कैसा दिखेगा ये देखो। हिंज का मतलब अब कैसे कैसे टाइप के हो सकते हैं। हिंज का मतलब ऐसे आपको जनरली दिखने को मिलेंगे और ये फिक्सिटी से बॉन्डेड रहेगा और यहां पे इस तरीके से कोई मेंबर इस तरीके से अटके पड़े। That is called as hinge support. This support is called as hinge support. Hinge के ऊपर क्या है, मान लीजिए कोई फोर्स, हमने ये फोर्स लगाया P, मान लीजिए ये फोर्स कोई लगाया, ये और कंटिन्यूअसली है, इस तरीके से हम लोग देख रहे हैं इसको, ये है, इसका मतलब क्या है, और कंटिन्यू है। ये फोर्स के वजह से P फोर्स लगाया। अब देखो हिंज का मतलब क्या है, ये इस तरीके से हिंज है। अगर ये मैं इसको देखना ध्यान से, इस तरीके से मैंने इसको इस तरीके से पकड़ लिया है, दिस इज द हिंज। अब मेरे फोर, मैं इससे सेक्शन के ऊपर फोर्स लगाऊंगा तो देखो बेंड हो रहा है, समझना, ये बेंडिंग जनरेट करेगा, ये बेंडिंग यहां पे हो जाएगा। तो अभी मैंने क्या समझाया कि जब जिस सपोर्ट पे जो चीज नहीं होगा वही उसका रिएक्शन होगा। यहां पे मैंने फोर्स लगाया तो ये बेंड होने के कगार पे है या ये बेंड परफॉर्म कर रहा है, तो इस सपोर्ट का रिएक्शन बेंडिंग नहीं आएगा। तो यहां पे बेंडिंग हो रहा है, इसलिए यहां पे जो रिएक्शंस आएंगे वो बेंडिंग का रिएक्शंस नहीं आएंगे। लेकिन इस फोर्स को ये वाला रेसिस्ट करेगा, इसको मैं ब्रेक डाउन करके दिखाता हूं। इस फोर्स को P और इस तरीके से इस फोर्स को रेसिस्ट करने के लिए ये आर वी आएगा या आर वाई आएगा, दैट इज वी ए आएगा। और अगर मैं इंक्लाइंड यहां पे फोर्स इस तरीके से डालता हूं, ध्यान से देखना P, तो यहां पे एक आएगा theta, that is P cos theta, और यहां पे आएगा that is P sine theta. तो P cos थीटा को रिएक्शन देने के लिए कौन सा फोर्स आएगा, ये that is called as H A या आर एक्स। तो यहां पे देखो, अब ये फोर्स के वजह से यहां पे हिंज के वजह से इसका मोमेंट होगा तो रिएक्शंस नहीं होगा, अभी मैंने यही समझाया। तो यहां पे नंबर ऑफ सपोर्ट जो होगा, नंबर ऑफ सपोर्ट रिएक्शंस जो होंगे, सपोर्ट रिएक्शंस जो होंगे दैट इज टू होंगे। टू कौन कौन से होंगे? एक आर एक्स होगा और एक आर वाई होगा। यहां पे बेंडिंग मोमेंट रिएक्शंस नहीं होते हैं, ये है यहां पे बेंडिंग। इसका मतलब यहां पे क्या होगा, देखना ध्यान से, डेल्टा एक्स जीरो रिएक्शंस आ रहे हैं, मतलब delta x zero, delta y is equal to zero, मतलब वाई डायरेक्शन में कोई मूवमेंट नहीं होगा, चेंजिंग पोजीशन नहीं होगा वाई डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में कोई पोजीशन चेंज नहीं होगा। लेकिन ये वाला ये बेंड होगा, इसका मतलब डेल्टा थीटा जो होगा वो नॉट इक्वल्स टू जीरो होंगे, कुछ ना कुछ थीटा परफॉर्म करेगा। This is the condition. अब ये सब मैं क्यों लिख रहा हूं, इसका यूज मैं आगे करने वाला हूं और करूंगा कि क्या हो रहा है। तो यहां से नंबर ऑफ सपोर्ट रिएक्शंस कितने, टू। टू कौन कौन से, R X and R Y. यहां पे बेंडिंग मोमेंट होगा, जैसे दरवाजा को देखते हो तो दरवाजा को पकड़ करके ऐसे खींचने की कोशिश करना, खिंचाएगा नहीं, या पकड़ करके ऊपर या नीचे करने की कोशिश करना नहीं होगा, लेकिन उसको आप बेंड करने की कोशिश करोगे तो बेंड होगा, तभी तो दरवाजा खुलता है और लगता है। ये है दैट इज मोमेंट। तो यहां पे मोमेंट हो रहा है, इसीलिए इसका रिएक्शंस होगा ही नहीं, इसका रिएक्शंस होगा ही नहीं। जब हो ही गया तो रिएक्शन देने वाला रहता, रोकने वाला रह रहता तो होने क्यों देता। तो दिस इज द कंडीशन, यहां पे ये कंडीशन है। अब नेक्स्ट आगे हम लोग बढ़ते हैं, रोलर। क्या है? Roller. Roller support, third reaction देखते हैं, रोलर सपोर्ट। थर्ड क्या है? रोलर सपोर्ट। रोलर, रोलर का मतलब ही होता है रोल करने वाला, रोलर। रोलर को रिप्रेजेंट कैसे कैसे करते हैं ये देखिएगा। एक तो सिंपल इस तरीके से कोई फिक्स चीजें हैं, सरफेस है या सपोर्ट है, इसके ऊपर हमने एक इस तरीके से गोल सा रोलर टाइप पे डाल दिया है और इसको हमने इस तरीके से फोर्स लगा दिया है पी, और ये कंटिन्यू इस तरीके से सस्टेन कर रहा है। अब ये देखो यहां पे ध्यान से देखना, यहां पे ये कंडीशन जब मान लीजिए एक तरीके समझना, ये इस तरीके से रोलर के ऊपर मान लीजिए रोलर है, समझना समझाता हूं मैं, ये मान लीजिए फिक्स्ड है, ये रोलर है, ये रोल कर रहा है, ध्यान से देखना, और इसके ऊपर ये चीजें क्या है, सपोर्टेड है, ये क्या है, सपोर्टेड है। तो जब मैं इसके ऊपर फोर्स लगाऊंगा वर्टिकल डाउनवर्ड की तरफ तब तो ये रेसिस्ट कर लेगा, लेकिन अगर हॉरिजॉन्टली फोर्स लगाऊं तो ये स्टेबल है क्या? नहीं स्टेबल है। क्या कर रहा है? रोल कर रहा है। तो जब डिस्प्लेसमेंट हो रहा है यहां पे, इसका मतलब मैंने क्या बोला, जो नहीं होगा वो उसका रिएक्शन होगा। तो यहां पे इसका डिस्प्लेसमेंट हो रहा है तो ये इसका रिएक्शंस कहां से होगा? नहीं होगा। तो मतलब वीएक्स, वीएक्स जो है या आरएक्स जो है या एच ए जो है, हॉरिजॉन्टल रिएक्शन भी यहां पे नहीं है। दूसरी बात, अगर ये सपोर्टेड कंडीशन इस तरीके से रोलर पे है और मैंने लोड इसके ऊपर रोलर पे मैंने ऐसे रखा और लोड मैंने डाला, तो ये देखो नीचे की तरफ इस तरीके से क्या कर रहा है, बेंड कर रहा है। तो जब यहां पे बेंडिंग मोमेंट भी हो रहा है, इसका मतलब बेंडिंग मोमेंट इसका रिएक्शन नहीं होगा। हॉरिजॉन्टली मैं इस तरीके से कर रहा हूं तो डिस्प्लेस हो रहा है, ये इसका रिएक्शन नहीं होगा। तो रिएक्शन सिर्फ और सिर्फ कौन सा होगा? वर्टिकल रिएक्शन होगा। तो यहां पे इस तरीके से अगर मैं देखूं इस पी को, रिएक्शन सिर्फ और सिर्फ यहां से वर्टिकल मिलेगा, दैट इज वी वाई या आर वाई, ये इस तरीके से मिलेगा, दोनों एक ही है। तो सिंपल कंडीशन है कि रोलर में जो रिएक्शंस मिलते हैं एक ही रिएक्शन मिलते हैं। क्या मिलते हैं? वन रिएक्शन, वन रिएक्शन कौन सा? आर वाई या वी वाई, सिंपल। और ये जो होंगे रिएक्शन, ये परपेंडिकुलर टू द सरफेस होगा, परपेंडिकुलर टू द सपोर्ट होगा, परपेंडिकुलर टू द सपोर्ट या परपेंडिकुलर टू द प्लेन। बात एक ही है, ध्यान से देखिएगा। अब ये बातें, ये जोर मैंने क्यों डाला, अब इसको थोड़ा सा समझते हैं कि क्या है। एक तो इस तरीके से दिख सकता है, और दूसरा पहचानने का तरीका कि ये इस तरीके से भी दिख सकता है, और यहां पे चार पांच दो तीन चक्का टाइप पे गोल गोल लगा देगा रोलर करने के लिए। अब फिर से देखो, यहीं से स्टार्ट होता है, ये वाला फोर्स हमने लगाया और ये कंटिन्यू इस तरीके से है। अब देखो यहां पे मैंने धक्का लगाऊंगा तो ये वाला क्या होगा, रोल रोल कर करके ये एक जगह से दूसरे जगह चला जाएगा। लेकिन यहां पे इसका एक रिएक्शन ये वाला इस लोड को रेसिस्ट करने के लिए ये वाला रिएक्शन इसको क्या होगा, मिलता रहेगा। अब इस कंडीशन में, अब देखो थोड़ा सा और ट्विस्ट करता हूं, अगर इस कंडीशन में अगर मैंने इंक्लाइंड लोड लगा दिया, अगर मैंने इंक्लाइंड लोड लगा दिया अब इंक्लाइंड लोड लगा दिया तो इसका दो कंपोनेंट, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ध्यान से, यही तो सोच बढ़ा रहा हूं मैं, अभी अभी कुछ समझा नहीं रहा हूं ढंग का। यहां पे इस तरीके से इसका दो कंपोनेंट थीटा से, एक थीटा पी साइन थीटा और एक यह वाला क्या पी कॉस थीटा। अब देखो रोलर रिएक्शन पे ये वाला रिएक्शंस तो है ही नहीं, अब ये वाला कंपोनेंट क्या होगा, ये वाला मेंबर क्या होगा, एक जगह से दूसरे जगह पे क्या होगा, चला जाएगा। अब इसको समझने के लिए जो बड़े-बड़े फार्म हाउस के जो दरवाजे होते हैं इस तरीके से लगे हुए, जब आपकी गाड़ी आएगी मान लीजिए फार्म हाउस पे, तो जो क्या होगा वहां पे जो रह रहा है ड्यूटी स्टाफ मैन, वो क्या करता है, एक दूसरे का इस तरीके से खींच करके दरवाजा बंद कर देता है और ढकेल करके दरवाजा खोल देता है। इसका मतलब वो दरवाजा क्या है, वर्टिगो, दरवाजे का जो अपना वेट है वो तो रेसिस्ट कर ही रहा है, लेकिन उसको इस डायरेक्शन में हमने क्या कर दिया, डिस्प्लेस कर दिया। ठीक है, यहां तक समझना है। अभी ये चीजें दरवाजे पूरा का, दरवाजा का पूरा कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आया। दरवाजा में नीचे भी रोलर रहता है और ऊपर भी रोलर रहता है। अब उसका कॉन्सेप्ट अभी हम लोग समझेंगे धीरे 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 धीरे। अभी बस मैंने ये समझाया कि यहां पे एक ही दरवाजा ओपन है और रोलर के ऊपर है, तो अगर मैंने ऐसा फोर्स लगाया तो ये सिस्टम क्या हो गया है, अनस्टेबल हो गया है। ये फोर्स के वजह से, ये फोर्स को तो रेसिस्ट कर लेगा, ये फोर्स, इसके पास रिएक्शन है, रिएक्शन मिल रहा है, लेकिन ये रिएक्शन इसके पास तो है ही नहीं, तो ये फोर्स इसको क्या करेगा, डिस्प्लेस कर देगा। इसका मतलब delta x not equals to zero, delta y equals to zero, reaction मिल रहा है तो चेंज इन वाई डायरेक्शन कुछ भी नहीं होगा, और डेल्टा थीटा जो होगा नॉट इक्वल्स टू जीरो, मतलब मोमेंट भी हो सकता है। थीटा थीटा बात मैं जानबूझ करके यहां पे इंसर्ट कर रहा हूं, पूरा पूरा भी समझ में नहीं आएगा, आगे आगे धीरे धीरे क्लियर होगा। मैं जानबूझ करके बता रहा हूं थोड़ा थोड़ा ताकि समझ में आना स्टार्ट हो जाए। डेल्टा एफ एक्स डायरेक्शन में ये डिस्प्लेस हो सकता है, तो delta x not equal to zero. Y direction में डिस्प्लेस नहीं हो सकता है, delta y is equal to zero. Theta जहां पे मोमेंट होगा वहां पे थीटा आएगा, स्लोप आएगा कि किस डायरेक्शन में कितने डिग्री से बेंड हो रहा है। तो ये चीजें धीरे धीरे डिफ्लेक्शन में क्लियर होगा, हम लोग बाद में बात करेंगे। इसका मतलब यहां पे मोमेंट होगा तो theta not equal to zero. इस तरीके से भी दिख सकता है, एक इस तरीके से दिख सकता है, इस तरीके से भी दिख सकता है कि कोई वर्टिकली रोलर इस तरीके से, इस तरीके से स्टेबल रह सकते हैं, इस तरीके से, इस तरीके से स्टेबल हो सकते हैं।
ठीक है, ये क्या है, वर्टिकली रोलर। तो इसको अगर मैं इस तरीके से फोर्स डालूंगा तब तो एक रिएक्शन मिल जाएगा, लेकिन अगर मैं इस तरीके से फोर्स डालूंगा तो ये क्या होगा, डिस्प्लेस करना स्टार्ट होगा। तो अब डिपेंड यहां पे करेगा क्या कि यहां पे डेल्टा एक्स जो है not equal to delta x क्या है जीरो, और डेल्टा वाई इस कंडीशन में क्या है नॉट इक्वल टू जीरो, और मोमेंट तो होगा ही होगा यहां पे, तो यहां पे डेल्टा जो थीटा जो है नॉट इक्वल टू जीरो, तो यहां पे भी हिंज है। अब हमें यह देखना है कि हिंज ऐसा, सॉरी रोलर ऐसा है या रोलर ऐसा है। अगर रोलर ऐसा है वर्टिकली है तो यहां पे डेल्टा एक्स जीरो होगा। अगर ये ठीक ये रोलर हॉरिजॉन्टली इस तरीके से स्टेबल है तो delta y equals to zero होगा। ये बात को आपको ध्यान रखना होगा। ये अपने आप डेवलप हो जाएगा कि हाँ हमने ऐसे फोर्स लगाए हैं। मान लीजिए अब जैसे इसको, इसको कैसे समझोगे, समझना, जैसे जिम करने जाते हो तो दो गाइडेड होता है, गाइड रॉड लगा रहता है, जनरली ये सेल्फ वेटेड जिम में मिलेगा ज्यादा, पार्क वार्क में जिम में मिलेगा वहां पे। तो आप रॉड उठाओगे तो उसी गाइड के ऊपर से क्या होगा, स्टेबल होगा। आप उसके ऊपर इधर उधर उसको नहीं कर सकते, घिसका सकते हो, तो वो क्या है, हिंजेज है। ठीक है, वो सिर्फ और सिर्फ ऐसे ऐसे किए जा सकते हैं। तो ये है। तो यहां पे आपको समझ में आया कि रोलर सपोर्ट क्या है। रोलर सपोर्ट और भी तरीके से हो सकते हैं, इंक्लाइंड रोलर सपोर्ट भी हो सकते हैं। रोलर सपोर्ट का एक और नाम है फ्री सपोर्ट। इसको क्या बोलते हैं, फ्री सपोर्ट बोलते हैं, ये भी याद रखिएगा। इसको मैं थोड़े से और अच्छे तरीके से दिखाता हूं। इंक्लाइंड रोलर सपोर्ट क्या होता है, यहां पे बहुत अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट हैं, बड़े ध्यान से देखिएगा। Inclined roller support, inclined roller support, inclined roller support क्या होगा, मान लीजिए एक कोई सिस्टम है और ये इंक्लाइंड है इस तरीके से। अब मुझे क्या करना है, यहां पे स्टेबल करना है, तो मुझे ये इस तरीके से सिस्टम पे लगाना होगा। अब यहां पे जो रिएक्शंस आएंगे, मैंने क्या बोला, प्लेन के परपेंडिकुलर, प्लेन कौन सा, ये इसके परपेंडिकुलर, तो ये वाला क्या है, रिएक्शन है। अब इससे क्या हुआ कि अगर मैं फोर्स डालूंगा तो ये बैलेंस करेगा, क्योंकि यहां पे ये घुसने नहीं देगा। लेकिन अगर मैं इधर की तरफ फोर्स लगाऊं तो ये क्या होगा, रोल कर सकता है। तो मतलब इस डायरेक्शन में ये हो सकता है चेंज, लेकिन इसको इस डायरेक्शन में इसको लोड रेसिस्टेंस करना पड़ेगा। That is inclined roller support.
नेक्स्ट जो है रोलर सपोर्ट का ही नेक्स्ट जो है गाइडेड रोलर सपोर्ट। अब ये बातें समझ में आएगी कि गाइडेड रोलर सपोर्ट क्या है। अब चीजें समझ में आएगी कि दरवाजा वाला जो बात मैंने बोल रहा था, मेन गेट जो लोहे का दरवाजा, लोहे का गेट जो होता है उसको स्लाइड करते हैं, that is guided roller support. ऊपर में भी रोलर होता है, नीचे में भी रोलर होता है, हम लोग उसको इस तरीके से, उसको आप बेंड नहीं कर सकते हो। मतलब गाइडेड रोलर सपोर्ट में एक एक्स्ट्रा रिएक्शन आता है कि वहां पे मोमेंट आप नहीं कर सकते हो। तो अभी मैंने बोला ना कि मोमेंट, जो चीज वहां पे नहीं हो रहा है वो उसका रिएक्शन है। आप इस डायरेक्शन में ऐसे ऐसे खिसका सकते हो, दरवाजा खोल सकते हो, फिर लगा सकते हो, बंद कर सकते हो, खोल सकते हो, ओपन एंड क्लोज कर सकते हो। उस दरवाजे को ऊपर नीचे नहीं कर सकते हो, उस दरवाजे को आप बेंड नहीं कर सकते हो। तो बेंड नहीं कर सकते, इसका मतलब उसके पास भी एक रिएक्शन है, बेंडिंग नहीं होने देगा और वाई डायरेक्शन में उसका पूरा का पूरा रिएक्शन मिलेगा। तो नेक्स्ट क्या है, guided roller support, G U I D E D, guided roller support. बड़े ध्यान से देखना है, guided roller support. Guided roller support क्या है, मान लीजिए ये है एक, ये मान लीजिए दरवाजा है समझने के लिए, और नीचे भी रोलर इस तरीके से स्टेबल है और ऊपर भी इस तरीके से रोलर सपोर्टेड है, और ये इस तरीके से गाइड कर रखा है, ठीक है। मान लीजिए यहां पे ये क्या है, सपोर्टेड है, क्लियर। अब यहां पे क्या हुआ, इसको अगर मैं यहां पे फोर्स लगाऊंगा तो ये मोशन में आएगा जाएगा इधर उधर होगा। इसका मतलब delta x not equal to zero, पहली बात। उसके बाद अगर मैं फोर्स लगाऊंगा तो ये रिएक्शन इसका देगा, आर वाई रिएक्शन इसका आएगा, ये इसके तरफ आएगा रिएक्शन, इसका मतलब ये लोड रेसिस्ट कर रहा है और ये मोमेंट जनरेट नहीं करेगा तो एक मोमेंट यहां पे भी आएगा, दैट इज एम। तो यहां पे नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने हो गए, यहां पे नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने हो गए, दो नंबर ऑफ रिएक्शंस हो गए। कितने, दो। कौन कौन सा, आर वाई और M Z, M Z, M Z, ठीक है। तो ये चीजें यहां से, तो मोमेंट रिएक्शन दो, कौन सा, आर वाई और एम जेड। इसका मतलब यहां पे क्या है कि यहां पे इसका मतलब क्या हुआ, rotation not allowed, R O T A T I O N, rotation not allowed. अभी मैंने समझा ना, जो अलाउड नहीं है या जो नहीं हो रहा है वही उसका क्या होगा, रिएक्शन। तो रोटेशन नॉट अलाउड, इसका मतलब वो इसीलिए वजह से एक रिएक्शन आया एम जेड, मोमेंट क्या है, रिएक्शन आ गया।
मेनली जो हम लोग के पास दिखने वाले जो सपोर्ट आएंगे जनरली वो यही टाइप के आएंगे। अभी अभी थोड़ा सा हम लोग समझते हैं, अभी तक हम लोगों ने ये सब चीजों के बारे में बात ज्यादा नहीं किया था ना, आप सुने होंगे। अब थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा कि रिएक्शंस होता क्या है, रिएक्शंस कितने टाइप के होते हैं। ये सारे के सारे जो कंडीशन मैंने बताया, ये सारे के सारे टू डायमेंशनल सपोर्ट रिएक्शंस बताया था, टू डायमेंशनल सपोर्ट रिएक्शन बताया था। मैं इसको झटके में, जरूरत कम पड़ेगा, लेकिन झटके में थ्री डायमेंशनल सपोर्ट रिएक्शंस पे भी हम लोग बात करते हैं। क्या है? थ्री डायमेंशनल सपोर्ट रिएक्शन के बारे में बात करते हैं। तो गाइडेड में एक्स्ट्रा क्या आया? नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने आए? दो। नॉर्मल रोलर बोल रहा है, सिंपल रोलर कुछ बोल रहा है, तो नंबर ऑफ रिएक्शंस एक। गाइडेड रोलर का मतलब ये इस तरीके से गाइडेड है। तो टाइप्स ऑफ सपोर्ट में हम लोग देखेंगे number of reactions in three D support, three dimensional support. बड़े ध्यान से देखेंगे हम लोग इसको, थोड़ा थोड़ा सा चीज है, ज्यादा कुछ है नहीं, देख लेंगे। मान लीजिए एक थ्री डायमेंशनली एक सपोर्ट है यहां पे, इसको मैं जोर से पकड़ रखा हूं, ठीक है, सपोर्ट है मेरा हाथ, इसको मैं पकड़ रखा हूं, इसके ऊपर मैं फोर्स लगा रहा हूं, नीचे नहीं जा रहा है, एक रिएक्शन दिया। इसके ऊपर मैंने फोर्स इस तरीके से लगाया, नहीं जाया, रिएक्शंस दिया। मैं इसको बेंड करना चाह रहा हूं एक्स डायरेक्शन में, नहीं बेंड हुआ, दिया। मैं जेड डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में, वाई डायरेक्शन में, मैं जेड थ्री डायमेंशनल है तो जेड डायरेक्शन में फोर्स लगाया, ये रिएक्शन दिया, मतलब ये इधर उधर नहीं हुआ, ना तो जेड डायरेक्शन में हिला, ना तो वाई डायरेक्शन में हिला, ना तो एक्स डायरेक्शन में हिला। तो तीन तो रिएक्शंस आ गए। अब तीन रिएक्शन, इस वाले सेक्शन को हम लोग एम एक्स डायरेक्शन में मैंने घुमाने की कोशिश किया, बेंड करने की कोशिश किया, नहीं घुमा, तो एक एम का आ गया, एम वाई आ गया और एम जेड आ गया। तो थ्री डायमेंशनल सपोर्ट रिएक्शंस में हम लोग देखते हैं, सेकेंड कंक्लूजन है थ्री डायमेंशनल सपोर्ट रिएक्शन, बिल्कुल बेसिक से, क्योंकि बेसिक के बिना बहुत अच्छा स्ट्रक्चर नहीं बनेगा, इसलिए आप ध्यान से देखिएगा। तो फर्स्ट इसमें क्या है, number of support reactions, number of support reaction in fixed support.
ये सब के सब किसमें? थ्री डायमेंशनल में। तो मैंने क्या बताया, सिक्स नंबर ऑफ सपोर्ट आएंगे। कौन कौन से? आर एक्स, आर वाई और आर जेड और एम एक्स, एम वाई और एम जेड। एम जेड कितने? सिक्स। दूसरा क्या है? हिंज सपोर्ट में थ्री डायमेंशनली क्या आएगा? हिंज सपोर्ट थ्री डायमेंशनली में, थ्री डायमेंशनली हिंज सपोर्ट में नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने? थ्री। कितने नंबर ऑफ रिएक्शंस? थ्री। कौन कौन से? आर एक्स, आर वाई और आर जेड। क्योंकि मान लीजिए हिंज है, ठीक है, थ्री डायमेंशनल का मतलब ये इधर भी घूम सकता था, इस डायरेक्शन में भी घूम सकता है, इस डायरेक्शन में भी घूम सकता है, ठीक है। तो एक्स डायरेक्शन में भी, वाई डायरेक्शन में भी, जेड डायरेक्शन में, तीनों डायरेक्शन में ये क्या हो सकता है? घूम सकता है। थ्री डायमेंशनली हिंज है, लेकिन उसके ऊपर ना तो इसके तर-, इस तरीके से फोर्स लगा के खींच सकता हूं, ना तो वर्टिकली, ना तो इस तरीके से फोर्स लगा करके, ना मैं तो ऐसे कर सकता हूं डिस्प्लेस, ना तो ऐसे कर सकता हूं डिस्प्लेस, ना तो ऐसे कर सकता हूं डिस्प्लेस। ये थ्री रिएक्शंस आएंगे, दैट इज हिंज सपोर्ट। इसको बोला जाता है बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट। क्या बोला जाता है? Ball and socket joint, ball and socket joint, ball and socket joint. तीसरा क्या है? Roller support. Roller support, roller support क्या है? थ्री डायमेंशनल रोलर सपोर्ट क्या है? ये अभी भी क्या है? एक ही रिएक्शन जनरेट कर रहे हैं। तो रोलर क्या है? वन रिएक्शंस। रिएक्शन कितना? वन। कौन सा? सीधा सीधा प्लेन के परपेंडिकुलर वाला जो होगा वही बस इसका रिएक्शन होगा। तो एक चीज कंक्लूजन हम लोग और कर रहे हैं कि रोलर सपोर्ट चाहे थ्री डायमेंशनल हो, रोलर सपोर्ट चाहे वन डायमेंशनल हो, ये क्या होंगे? एक ही रिएक्शंस होंगे। हिंज अगर टू डायमेंशनली है तो टू, थ्री डायमेंशनली है तो थ्री, फिक्स्ड अगर वन टू डायमेंशनली है तो थ्री, थ्री डायमेंशनली है तो सिक्स नंबर ऑफ रिएक्शंस। यहां तक क्लियर है? तो नंबर ऑफ रिएक्शंस यहां पे समझ में आ गया, नंबर ऑफ सपोर्ट समझ में आ गया कि सपोर्ट क्या है, ये चीजें समझ में आ गई। अब हम लोग को थोड़े से और समझना है कि बीम क्या है। अब टाइप्स ऑफ बीम समझते हैं। सपोर्ट हमने देख लिया कि कैसा कैसा सपोर्ट हो सकते हैं। इसी को हो सकता है कलरफुल डायग्राम देखोगे तो अलग-अलग तरीके से दिखाया जाएगा, अल्टीमेटली रिजल्ट यहीं पे आना है, हिंज ही होगा। जैसा मैंने दिखाया है तीन चार तरह का, वैसे ही हिंज होते हैं। और फिक्स जैसे मैं दिखाया, फिक्स का मतलब जनरली हम लोग का जो घर का बीम होता है वो क्या होता है, फिक्स होता है, ठीक है, फिक्स्ड। अब हम लोग धीरे-धीरे और आगे देखेंगे कि सिंपली सपोर्टेड और फिक्स्ड में स्ट्रक्चर कौन सा ज्यादा अच्छा होता है, या डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर अच्छा होता है ज्यादा कि इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर ज्यादा अच्छा होता है, ये सब हम लोग आज देखेंगे कि क्या हो रहा है। नेक्स्ट हेडिंग मैं डाल रहा हूं types of beam, types of beam, types of beam. अभी हम लोग देखेंगे ध्यान से टाइप्स ऑफ बीम। सबसे पहले जो सबसे छोटा सा है वो हम लोग देखते हैं cantilever beam. Cantilever beam, cantilever beam जो होता है सिंपल बीम है एक तरीके से, एक सपोर्ट फिक्स्ड है, इस तरीके से फिक्स्ड है। अब ये इस तरीके से कैसे भी दिखा दो, कलरफुल में डायग्राम में कैसे भी दिखा दो, ये मैंने कर रखा है फिक्स्ड। अब इसके ऊपर मैंने लोड लगा दिया ऐसा, या मैंने लोड लगा दिया ऐसा, यूडीएल लोड लगा दिया, या हमने लोड यूवीएल लगा दिया, या हमने पॉइंट लोड लगा दिया। हमें बीम के बारे में भी बात करना है, लोड कैसा लगा है हम लोग देखेंगे बाद में, हम लोग को सिर्फ और सिर्फ अभी बीम के बारे में बात करना है। तो ये है फिक्स्ड, और फिक्स सपोर्ट में कितने रिएक्शंस हैं, तीन रिएक्शन है, और एक लोड हमने लगा दिया इस तरीके से। ऐसे बीम को हम लोग बोलते हैं कैंटिलीवर बीम। तो कैंटिलीवर का मतलब क्या, ये एक तरीके से फिक्स्ड है और ये इस तरीके से है लटका हुआ हैंगिंग पोजीशन पे। यहां पे लोड इस तरीके से आ सकते हैं, इस तरीके से आ सकते हैं, इस तरीके से, कैसा भी लोड आ जाए, ये तीनों लोड क्या है हम लोग बाद में बात करेंगे। यहां पे जो फिक्स सपोर्ट है तो रिएक्शन क्या होगा, आर वाई, और यहां पे क्या है आर एक्स, और इस मोमेंट को रिएक्शन देने के लिए एम, इस तरीके से एम एट ए, क्या है, तीन रिएक्शन है। तो नंबर ऑफ रिएक्शन यहां पे कितने हो गए, नंबर ऑफ रिएक्शंस जो हैं वो कितने हैं, थ्री हैं। कितने नंबर ऑफ रिएक्शंस हैं, थ्री है। दूसरा मजेदार बीम जो है सिंपली सपोर्टेड बीम है, सिंपली सपोर्टेड बीम है।
सिंपली सपोर्टेड। सबसे पहली बात तो सिंपली सपोर्टेड बीम जैसे ही आता है तो आप कहीं कहीं पे इसका दो तीन डायग्राम मैं पहले बनाता हूं कि क्या हो रहा है। जो सबसे पहले सिंपली सपोर्टेड बीम जो बनेंगे वो सबसे फेमस जो है, जो यूज होते हैं वो ऐसा होता है, एक रोलर और एक हिंज, दोनों का कॉम्बिनेशन अगर होगा ऐसे कंडीशन में तो हम लोग इसको बोल देते हैं क्या, सिंपली सपोर्टेड बीम। अब यहां पे हिंज के पास कितने रिएक्शंस, आर वाई, और ये रिएक्शंस कितने, आर एक्स, और रोलर के ऊपर प्लेन के परपेंडिकुलर आर वाई, कितने रिएक्शंस, वन, सेकेंड और थर्ड। तो अगर सिंपली सपोर्ट पूछे, नंबर ऑफ रिएक्शंस पूछे मेरे से, तो कितना, थ्री। अब हम लोग थोड़े से और चीजें को इसके बारे में और डिटेल से हम लोग जानना चाहेंगे और जानेंगे कि क्या होगा। सिंपली सपोर्टेड, बट ध्यान से देखना, अब हम लोग को थोड़े से समझ में आना स्टार्ट हुआ है। अगर कोई मेरे को इस तरीके से बना दे, ध्यान से देखना, एक रोलर और इधर भी रोलर, क्या ये सिंपली सपोर्टेड है? क्या है? जनरली जो हम लोग, समझिएगा ध्यान से, जनरली ध्यान से समझिएगा, जनरली जो हम लोग सिंपली सपोर्टेड डायग्राम बनाते हैं तो हम लोग दो एरो बनाते हैं इस तरीके से, और कोई लोड यहां पे हम लोग लगा देते हैं या इस तरीके से लोड लगा देते हैं। इसको बोलते हैं आर एट ए और इसको बोल देते हैं आर एट बी, और ये लोड पी है, ये लोड डब्ल्यू है, किलो न्यूटन पर मीटर। इसको बारे में बात हम लोग करेंगे, और ये किलो न्यूटन। ये वाले रिएक्शन यही वाले डायग्राम है, ये देखिए आर एट ए और ये क्या है आर एट बी, मतलब दोनों तरफ रोलर सपोर्ट है। बड़े ध्यान से देखना। अब बात यहां पे इसका कंडीशन क्या है, इसका इस बीम का लिमिटेशंस क्या है कि इसके ऊपर अगर मैं इस तरीके का लोड लगाऊंगा पी, तो ये अभी भी स्टेबल है, कुछ भी इस बीम का बिगड़ना नहीं है। ये वाले बीम का लिमिटेशंस क्या है कि जब भी लोड आएगा, वर्टिकल लोड आएगा, तब तो R A and R B resist कर जाएगा इस लोड को, लेकिन अगर गलती से ऐसा कोई लोड आ जाए या ऐसा कोई लोड आ जाए, इंक्लाइंड लोड अगर आ जाए, तो ये सपोर्ट क्या होगा, रोल करना स्टार्ट होगा, इसका डिस्प्लेसमेंट होना स्टार्ट होगा।
इसी के वजह से हम लोग जनरली जो बोलते हैं कि सबसे ज्यादा जो यूज होता है और सबसे ज्यादा कंडीशन अच्छा है ये इसका है, ये इसको हम लोग जनरली यूज करते हैं। हम लोग ये बात इसीलिए लिख देते हैं, ये चीजें इसीलिए लिख देते हैं कि जब हम लोग फोर्स P लगा रहे होते हैं, मान लीजिए इस डायरेक्शन में अगर हम लोग P लगाए तो आर बाई और R Y at B point पे और A पॉइंट पे ये और ये मिलकर के इसको रेसिस्ट कर लेगा, क्योंकि इसका एक कंपोनेंट ये तो जीरो है, तो ये क्या होता है, जीरो हो जाता है। इसीलिए हम लोग जनरली ऐसे कंडीशन में लिख पाते हैं, लेकिन इसका क्या है, लिमिटेशंस है ना, कि अगर हम मेरे से पूछे तो नहीं होगा ना। तो अगर मेरे पास अगर ऐसा कंडीशन है और लोड हमने ऐसा लगा दिया तो ये किसका तरफ है, क्या है, इसको मैं लिख सकता हूं कि यहां पे लिखता हूं roller at both ends, roller at both ends और due to inclined loading not used, not used मतलब due to unstable, not used due to unstable या not used unstable due to, comma डाल दिया, due to inclined loading, inclined loading. Clear है? ये हम लोग यूज नहीं करते हैं। क्लियर है? अब एक चीज और बच गया, एक और कंडीशन बच गया, ये, ये और ये और ये चीज समझे तो ये ही वाला ये वाला है, तो हम लोग इस वाले सेंस में आर ए और आर बी इस तरीके से जो दिखा देते हैं, इसका मतलब ऐसा दिखाते हैं। ऐसा बीम का लिमिटेशन है कि इंक्लाइंड लोडिंग को रेसिस्ट नहीं कर पाएगा। इंक्लाइंड लोडिंग ही क्यों, इसको अगर मैं और इसका डिस्कशन मैं करूंगा डिटेल से आगे, मैं बस थोड़ा सा दिखाता हूं कि इस लोडिंग के ऊपर अगर कोई ऐसा फोर्स लगा दे, पी फोर्स यहां पे लगा दे, तब भी इस ये क्या है, अनस्टेबल है। वजह क्या है, इस लोड के वजह से एक कंपोनेंट P यहां पे आएगा, P, अब इस P को कौन रेसिस्ट करेगा, ये तो है ही नहीं, इसके पास रिएक्शन होता ही नहीं, वो तो डिस्प्लेस कर जाएगा। Delta x not equal to zero, इसका मतलब कहानी खराब, और इसके वजह से यहां पे मोमेंट आएगा। तो चलो इस मोमेंट को तो रेसिस्ट कर लेगा, लेकिन इस P को कौन रेसिस्ट करेगा। तो कोई जरूरी नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ इंक्लाइंड, ऐसा भी लोड आएगा तो भी कहानी खराब कर देगा। क्या करेगा? तो भी कहानी खराब कर देगा। हमें ये सब चीजों के बारे में सोचना है, स्ट्रक्चरल एनालिसिस में कॉन्सेप्ट को बिल्डअप करना है, समझना है। रटने से काम नहीं चलेगा, रटने से काम नहीं चलेगा और फिगर देखने से बेंडिंग मोमेंट डायग्राम नहीं बनेगा। और आप लोग देख चुके हैं फिगर एक बार, नहीं बन रहा होगा क्वेश्चन, हम लोग बनाएंगे, खूब प्रैक्टिस करेंगे, समझ में आएगा। एक कंडीशन कोई और भी कहीं पे दिख जाए कि ऐसा अगर कोई हिंज सपोर्ट है, ऐसा हिंज सपोर्ट है, ऐसे सेक्शन को भी हम लोग यूज नहीं करते हैं। ये भी देखने में <laughs> लग रहा है कि सिंपली सपोर्टेड ही है, लेकिन इसको भी हम लोग क्या करते हैं, not used, not used when not used, किसके लिए, बोथ एंड्स, लिख रहा हूं बोथ एंड्स, नोट्स बनाइएगा, बोथ एंड्स हिंज्ड। तो इसको क्या करते हैं, नॉट यूज्ड, किसके वजह से, due to thermal stresses, not used due to thermal stresses. Thermal stress अगर जनरेट हुआ तो ये कहानी टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, इसलिए हम लोग ऐसा यूज नहीं करते हैं। तो सबसे ज्यादा जो यूज होता है कौन सा, ये, और सबसे बेस्ट चीजें यही है। नहीं, ओवरऑल बीम में नहीं बोला हूं मैं, इन तीन चीज में मैं बोल रहा हूं। अगर कोई आपको बोलता है कि दुनिया का सबसे बढ़िया यही है, मैं सुना हूं एक दो कुछ लोगों का कि सिंपली सपोर्टेड ही दुनिया का सबसे स्टेबल बीम है। अरे भैया, स्टेबिलिटी का पूरा का पूरा कहानी चेंज कर दोगे क्या? ठीक है, घर में बीम यूज होता है वो भी सिंपली सपोर्टेड नहीं होता। तो हम लोग देखेंगे इसको, that is simply supported beam, इसको यूज करते हैं ना, तो इसको, इसको दोनों का लिमिटेशंस मैंने बताया कि क्या है। हम लोग यूज ऐसा कर लेते हैं जनरली, हम भी करेंगे ऐसा यूज, लेकिन ऐसा यूज कब करेंगे, जब पूरा का पूरा वर्टिकल लोडिंग रहे तभी यूज करेंगे। अगर ऐसा लोडिंग होगा तो हम लोग ऐसा यूज नहीं करेंगे। फिर यहां पे एक एक्स्ट्रा रिएक्शंस यहां पे लगाना पड़ेगा कि ये एच ए आ रहा है, हमें एक्सियल थ्रस्ट, इसको बोलते हैं एक्सियल थ्रस्ट, हमें क्या करना पड़ेगा, डिटरमाइन करना पड़ेगा एक्सियल थ्रस्ट, तब जाकर के। अब जब हम लोग ऐसा लगा ही दिए तो फिर ये वाला बीम बना कि नहीं बना, बनाओ बताओ, ये वाला बीम बना ना, तो ये वाला कंडीशन ये वाला ऐसा बन गया। तो इसीलिए हम लोग जनरली ये वाला सेक्शन यूज करते हैं, ये सब सेक्शन यूज नहीं करते हैं। क्लियर है? दूसरा चीज आगे, तो यहां से cantilever beam, simply supported beam ये है। तीसरा ओवरहैंग बीम, सोम में हम लोग यही तीन बीम का एनालिसिस करेंगे। Strength of Materials में यही तीन बीम का हम लोग एनालिसिस का मतलब shear force bending moment diagram बनाएंगे। बाकी के जो बीम में बीम का यूज करेंगे एनालिसिस वो स्ट्रक्चर में यूज करेंगे और हम लोग इसको कंटिन्यू रखेंगे। बट ध्यान से देखिएगा, तीसरा overhang beam, overhang, hang over नहीं, ओवरहैंग, ठीक है। ओवरहैंग क्या है? सिंगल ओवरहैंग और डबल ओवरहैंग। इसमें कुछ ज्यादा कहानी नहीं है। डबल ओवरहैंग ये भी सिंपल सपोर्टेड जैसा ही है, एक फिक्स्ड है और एक रोलर है, लेकिन ये इस पॉइंट से इधर क्या है, हैंगिंग पोजीशन पे है। अब यहां पे कोई लोड लगा दे, यहां पे कोई लोड लगा दे, इस तरीके से लोड कोई लगा दे, इसको बोलते हैं सिंगल ओवरहैंग। एक ही तरफ ओवरहैंग है, हो सकता है इधर ओवरहैंग हो इधर ना हो, ऐसा भी हो सकता है। तो ये इस तरीके से हम लोग दिखा दें क्या, इस तरीके से, इस तरीके से ओवरहैंग हो, तो सिंगल ओवरहैंग ऐसा ऐसा कुछ भी हो सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। लेकिन जनरली ये चीजें अनस्टेबल है, क्यों है हम लोग बाद में बात करेंगे। तो ऐसा बीम जनरली नहीं करते, इधर रोलर के तरफ ही हम लोग करते हैं, क्योंकि ये वाला क्या होगा, ये वाला फोर्स इधर आएगा तो रेसिस्ट करेगा, और ये वाला इसको लाओगे तो ये ऊपर की तरफ जाएगा तो ये अनस्टेबल हो जाएगा। तो ये वाला बीम जनरली हम लोग ऐसा यूज नहीं करते, तो इसको हटा दो। समझ में आया? ये ऊपर उठ जाएगा यहाँ पे। डबल ओवरहैंग का मतलब क्या है, इस तरीके से इधर भी ओवरहैंग और इधर भी ओवरहैंग, इधर भी ओवरहैंग, इधर भी ओवरहैंग, इसको बोलते हैं डबल ओवरहैंग। SSC JE में या कोई भी एग्जाम में ज्यादातर जो BMD SFD पूछे जाते हैं वो ओवरहैंग के बारे में ही पूछे जाते हैं, क्योंकि इस कॉन्सेप्ट में यहां पे एक नया सा कॉन्सेप्ट और इंट्रोड्यूस होता है। यहां पे थोड़ा सा काम और ज्यादा करना पड़ता है, कंट्राफ्लेक्चर पॉइंट निकालना पड़ता है। अब वो सब क्या है हम लोग जैसे जैसे अंदर जाएंगे सीखते जाएंगे कि क्या है, ठीक है। ओवरहैंग। तीसरा नेक्स्ट जो बीम है, अब यहां पे कंटिन्यूअस बीम है। क्या है? कंटिन्यूअस बीम। तीसरा फोर्थ कॉन्टिन्यूअस बीम।
Continuous beam. Continuous beam को मतलब समझिएगा, अगर एक से ज्यादा स्पैन हो ऐसे बीम को हम लोग कंटिन्यूअस बीम बोल देते हैं। ऐसे स्पैन को हम लोग क्या बोल देते हैं? कंटिन्यूअस, सॉरी, मल्टीपल स्पैन को, एक से ज्यादा अगर स्पैन हो तो ऐसे बीम को हम लोग बोल देते हैं कंटिन्यूअस बीम। जैसे हो सकता है एक तरफ फिक्स्ड हो और दूसरे तरफ भी फिक्स्ड हो, या हो सकता है बीच में कोई रोलर से हो, हो सकता है हिंज हो, हो सकता है यहां पे भी हिंज हो, या हो सकता है एक तरफ फिक्स्ड हो और दूसरे तरफ भी फिक्स्ड हो और बीच में दो रोलर के साथ सपोर्टेड हो। और भी एक स्पैन, दो, तीन स्पैन, चार स्पैन, पांच स्पैन, कुछ भी हो सकता है। ये है जनरली जो आपके पास इसका एनालिसिस करना है। क्यों एनालिसिस करना है? स्ट्रक्चर एनालिसिस में हम लोग देखेंगे, इस पे बात करेंगे। अभी मैं बस नाम नाम पहचान रहा हूं कि कंटिन्यूअस बीम कैसा, एक स्पैन, दो, तीन, multiple span of the beam को हम लोग क्या बोल देते हैं? कंटिन्यूअस बीम। ये सपोर्टिंग कंडीशन कुछ भी हो सकता है, ये सपोर्टिंग कंडीशन कुछ भी, मतलब क्या, जो हम पढ़े वही रोलर हो सकते हैं, हिंज हो सकते हैं, फिक्स्ड हो सकते हैं, ये क्या हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं। फिफ्थ जो है उसको हम लोग बोलते हैं propped cantilever, P R O double P E D, propped cantilever, propped cantilever. Propped cantilever का मतलब क्या? प्रॉप का मतलब होता है support, supported cantilever. Propped cantilever beam का मतलब क्या है? सपोर्टेड कैंटिलीवर है। तो सबसे पहली बात क्या है, देखो ध्यान से देखना, ये क्या है? कैंटिलीवर, और ये कैंटिलीवर प्रोजेक्शन पे कुछ ना कुछ और सपोर्टेड मिल जाए इस तरीके से, ऐसे को हम लोग बोलते हैं प्रॉप्ड कैंटिलीवर बीम। और लोड कैसे, ऐसे कुछ भी लगा दो, यूडीएल लगा दो या पॉइंट लोड लगा दो, कुछ भी लगा दो। This is the propped cantilever, मतलब कैंटिलीवर को प्रॉप्ड कर दो, प्रॉप्ड का मतलब सपोर्ट कर दो। तो जो फ्री एंड है ये इसको क्या बोलते हैं? फिक्स्ड एंड, और इसको क्या बोल रहे थे? Free end. कैंटिलीवर का मतलब इधर जो है इस तरीके से कैंटिलीवर जो बनते हैं इसको फ्री एंड बोलते हैं। तो फ्री एंड पे हम लोग क्या कर दिए, सपोर्ट लगा दिए हैं, तो इसको बोलते हैं प्रॉप्ड कैंटिलीवर बीम। सिक्स जो है उसको हम लोग बोलते हैं फिक्स्ड बीम। फिक्स्ड बीम का मतलब क्या है, बड़े ध्यान से देखना, इधर भी फिक्स्ड, एक एंड कंडीशन जो एंड वन जो है फिक्स्ड, और दूसरे एंड भी क्या है, फिक्स्ड।
एक एंड फिक्स्ड, दूसरे end fixed, this is the fixed beam. इसको क्या बोलते हैं? Fixed beam. यहां पे नंबर ऑफ रिएक्शंस तीन और यहां पे नंबर ऑफ रिएक्शंस तीन। कितने नंबर ऑफ रिएक्शंस? छह। कितने नंबर ऑफ रिएक्शन? छह। अब बड़े ध्यान से देखिएगा, अभी तक हमने जो भी लिखा है, अभी तक अगर मेरे को रिएक्शंस निकालने की जरूरत पड़े तो मैं क्या करूंगा समझना, एक रिएक्शंस, दो रिएक्शंस और इधर तीन रिएक्शन। इसमें नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने? नंबर ऑफ रिएक्शन कितने? थ्री। बड़े ध्यान से देखना, यहां पे कितने रिएक्शन? एक रिएक्शन, दो रिएक्शन और एक तीन रिएक्शन। रोलर है चार, हिंज है तो एक और एक ऐसा या ऐसा, वो दिखाई देख, देखने को मिलेगा कि कंडीशन कैसा है लोडिंग डायग्राम का। यहां पे कितना? एक और इधर एक। कितने कंडीशन, कितने रिएक्शंस? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सेवन और एट। नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने? नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने? एट। अभी हम लोग बस नंबर ऑफ रिएक्शन काउंट कर रहे हैं जो हम लोगों ने सीखा है। यहां पे नंबर ऑफ रिएक्शंस कितना? एक, दो और तीन, और यहां पे चार, यहां एक पांच और एक छह और एक सात और एक आठ। नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने? एट। क्या? Three, four, five, six, seven, eight. कितने नंबर ऑफ रिएक्शंस? एट। यहां पे देखो, यहां पे, यहां पे देखो, हिंज है, नंबर ऑफ रिएक्शंस दो, यहां एक, तीन, तो नंबर ऑफ रिएक्शंस कितना? बस अभी हम लोग देख रहे हैं नंबर ऑफ रिएक्शंस काउंट थ्री। यहां पे नंबर ऑफ रिएक्शन रोलर है तो एक रिएक्शन, फिक्स्ड है तो मैक्सिमम कितना? एक, दो और थ्री, तो नंबर ऑफ रिएक्शंस कितना? नंबर ऑफ रिएक्शंस कितना? चार। यहां पे फिक्स्ड तो एक रिएक्शंस, दो रिएक्शन और एक तीन, फोर, फाइव और सिक्स। नंबर ऑफ रिएक्शंस कितना? नंबर ऑफ रिएक्शंस कितना? सिक्स गुरु। नंबर ऑफ रिएक्शंस कितना? सिक्स। मैं क्यों ये सब बताया हूं? मैं तो जानते हो ना, पहले कुछ बताता हूं उसका कुछ ना कुछ लॉजिक होता है, इसका मैं यूज करूंगा। तो पहले मैं अभी आपको इतना चीज करा करके मैंने आपको यह सिखाया कि नंबर ऑफ रिएक्शंस क्या होते हैं, कितना होते हैं, किस सपोर्ट में कितना जनरेट होंगे, ये आप पहचानना आ गया है। और इक्विलिब्रियम इक्वेशंस कितने होते हैं, टू डायमेंशनल कंडीशन में इक्विलिब्रियम इक्वेशंस कितने? थ्री।
मैंने अभी समझाया था ना, एक डिटर्मिनेसी इनडिटर्मिनेसी का वर्ड आया था, उसमें डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेसी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है number of reactions minus number of equilibrium conditions. ये चीज मुझे बताना था, तो नंबर ऑफ रिएक्शंस बता के दिया, नंबर ऑफ इक्विलिब्रियम कंडीशन हमें पता है, माइनस कर देंगे, डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेसी पता चल जाएगा कि क्या है, उसी से हमें पता चलेगा डिटर्मिनेट है, इनडिटर्मिनेट है, स्टेबल है और अनस्टेबल है, दोनों। अभी हम लोग इसी को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं। ये तो आपको हर एक जगह पे दिखने को मिलेगा। अब देखो यहां तक हम लोग सोम में पढ़ते हैं, ऊपर वाले 3 नंबर तक हम लोग सोम में पढ़ते हैं, 4 नंबर स्ट्रक्चर एनालिसिस, फिफ्थ में स्ट्रक्चर एनालिसिस, सिक्स्थ में स्ट्रक्चर एनालिसिस और 7 8 9 और हम लोग देखते हैं कि क्या है, ये हम लोग बात करते हैं। और भी टाइप ऑफ बीम होते हैं। अब हम लोग वहां पे घुसने वाले हैं, उस पोर्शन में एंट्री करने वाले हैं जहां पे देखते ही डर होता है, अरे बीच में कुछ दे दिया, अरे यार ये क्या दे दिया, क्या करूं मैं इसका, कैसे करूं। हम लोग अब उसको सोल्व करने वाले हैं कि क्या हो रहा है। हेडिंग मैं डाल रहा हूं इसको पूरा क्लियर करके, beam with internal hinge, heading डाल रहा हूं बीम विद इंटरनल हिंज, बड़े ध्यान से देखिएगा, बीम विद इंटरनल हिंज। मैं सब मिटा रहा हूं, समझिएगा। बीम विद इंटरनल हिंज, ये थोड़े से यूनिक है, ये थोड़े से लेवल बढ़ रहा है हमारा, ठीक है। इंटरनल हिंज जनरली हम लोग दो तरीके का इंटरनल हिंज देखते हैं। जनरली एक इंटरनल हिंज हम लोग इस तरीके का देखते हैं कि जैसे कोई सेक्शन मोटा है अब मोटा ही अभी मैं बोल रहा हूं, ई आई नहीं बोल रहा हूं, वजह क्या है अभी समझ में नहीं आएगा, वो ही बोलूंगा मैं समझाने के बाद। दूसरे सेक्शन क्या है, पतला है और इन दोनों के बीच में मैंने कनेक्शन कर रखा है इस तरीके से, रिजिड ज्वाइंट, रिजिड है। लेकिन इस सेक्शन का ताकत कुछ और है और इस सेक्शन का कैरिंग का ताकत क्या है, लोड कैरिंग कैपेसिटी क्या है, कुछ और है। अगर मैंने लोड डाला है इस बीम के ऊपर, दोनों तरफ से क्या है, मान लीजिए फिक्स सपोर्टेड हैं, दोनों उंगली जो मेरा है दिख रहा है इधर, दोनों उंगली, ये दोनों फिक्स सपोर्टेड हैं और बीच में इसका देखो डायमीटर ज्यादा है, इसका डायमीटर कम है। अब मैं अगर लोड डाला हूं इसके ऊपर, अगर लोड एक्सीड करूंगा तो पहले क्या फेल होगा, यहां से फेल होगा। हिंज जो वर्ड है, जनरली डिजाइनर जो होता है हिंज डालता है, जानबूझ करके डालता है। क्यों डालता है कि हिंज जो है कमजोर पोर्शन है, वीकेस्ट पोर्शन है हिंज। वजह क्या है कि अगर एक्सीड कर रहा है, लोड बढ़ रहा है किसी रीजन से, तो ये लोड, ये मेंबर पे जो लोड है और ये मेंबर पे जो लोड है, ये क्या कर रहा है, ट्रांसफर ढंग से करने के लिए लगाया गया है। अगर मैं लोड एक्सीड करूंगा तो इंटरनल हिंज पहले ब्रेक होगा, ये मेंबर भी सेफ हो रह गया और ये मेंबर भी सेफ रह गया। समझिएगा ध्यान से, ये मेंबर भी सेफ रह गया और ये मेंबर भी सेफ रह गया, हिंज टूट गया। इसीलिए हम लोग इंटरनल हिंज का कॉन्सेप्ट लेके आते हैं। अब इंटरनल हिंज जो है, दो टाइप के इंटरनल हिंज है। इसमें वाले सेक्शन पे एक मोटा है और एक पतला है और एक रिजिडिटी है, ये दोनों बिल्कुल रिजिड ज्वाइंट बना रखे हैं। तो ऐसे सेक्शन को हम लोग बोलते हैं इंटरनल रिजिड ज्वाइंट। क्या बोलते हैं? इंटरनल रिजिड ज्वाइंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Internal rigid joint. और मेंबर एक ही जैसा है और बीच में मैंने हिंज प्रोवाइड किया है, उसको हम लोग बोलते हैं internal hinge, simple internal hinge. दोनों कंडीशन पे हम लोग बात करेंगे कि क्या है। तो इंटरनल हिंज का कंडीशन नंबर फर्स्ट क्या है, ध्यान से देखना, कंडीशन नंबर फर्स्ट क्या है और इंटरनल हिंज का कंडीशन नंबर सेकंड क्या है, ये देखना बड़े आराम से, बहुत ही आराम से आपको देखना है, इस पे ज्यादा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बड़े आराम से। एक फिक्स्ड है, यहां पे मोटा सेक्शन है, यहां पे छोटा सेक्शन है, मतलब पतला सेक्शन है, और ये भी फिक्स सपोर्टेड कंडीशन में अवेलेबल है। ठीक है, ए पॉइंट ये है, बी पॉइंट ये है, या इसको बी नाम दे दीजिए, इसको सी दे दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, सी दे दीजिए। ए पॉइंट, बी पॉइंट और सी पॉइंट। अब अगर मैंने लोड इस तरीके से लोड मान लीजिए लगाए हैं P1 और लोड मैंने लगा दिए हैं P2, इंक्लाइंड लगाए हैं, ताकि बहुत अच्छे से हमें समझ में आए कि क्या हो रहा था। या इसको थोड़े से और कंडीशन को चेंज कर दें हम लोग, फिक्स्ड को हटा करके अगर हम लोग रोलर बना दें तो क्या दिक्कत हो जाएगी? कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या है? कोई प्रॉब्लम नहीं है। मान लीजिए हम लोग यहां पे रोलर सपोर्ट हम लोगों ने बना दिया, क्या है, मैंने क्या बोला, यही बोला था ना, रोलर, रोलर सपोर्ट हमने क्या बना दिया। ऐसे कंडीशन है, और एक कंडीशन कहां पे है, ऐसा है। चलिए पहले हम लोग इसी का एनालिसिस करते हैं, फिर उस पे आएंगे। ये है बी को हम लोग बोलते हैं, ये वाले पॉइंट को हम लोग बोल रहे हैं internal rigid joint, internal rigid joint. अब अगर मैं इसका एफबीडी बनाऊंगा, बड़े ध्यान से देखना, अगर मैं इसका एफबीडी बनाऊंगा, फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा और इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा, ध्यान से देखना, इसका फ्री बॉडी डायग्राम अगर मैं बनाता हूं तो क्या मैं बनाऊंगा, ये चीजें हम लोग को देखना है। ये लोड के वजह से मोमेंट आएंगे, यहां पे ये रिजिड ज्वाइंट है, मोमेंट ट्रांसफर कर रहा होगा, मोमेंट रेसिस्ट कर रहा होगा। लेकिन हम लोग कोशिश करते हैं कि रिजिड पॉइंट पे, इंटरनल रिजिड ज्वाइंट पे नेट मोमेंट क्या हो जाए, जीरो हो जाए। हम लोग यही कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले इस लोड के वजह से ये वाला सेक्शन पे एक मोमेंट इधर की तरफ और यहां पे नेट मोमेंट होना होगा, तो ये इस तरीके से, तो यहां पे इस तरीके से मोमेंट जनरेट करना पड़ेगा।
देखो ये क्या है, एंटी क्लॉक, तो ये क्या है, clock, anti clock clock, anti clock clock, मतलब नेट क्या है, मोमेंट जीरो, ठीक है। और यहां पे समेशन ऑफ आर एक्स, ये वाला रिएक्शन यहां पे भी जनरेट हो रहा होगा, एक रिएक्शन यहां पे जनरेट हो रहा होगा। अब इस लोड पे, इस लोड का यहां पे भी कोई फोर्स जनरेट हो रहा होगा आर वाई, यहां पे क्या है, आर वाई। अब ये रिएक्शन ले रहा है तो यहां पे भी रिएक्शन क्या होगा, आर एक्स, और यहां पे भी रिएक्शन जो वर्टिकल फोर्स होगा वो कैसा, ये वाला डायरेक्शन में इस तरीके से। अब ध्यान से देखना, अगर ये लोड के लिए, ये लोड के वजह से, इसका लोड के वजह से ये हमने क्यों लगाया, क्योंकि हमने यहां पे क्या लगा रखा है, इस तरीके से लगा रखा है इंक्लाइंड। तो एक लोड ऐसा और एक लोड ऐसा जनरेट होगा। ये वाले लोड को कौन रेसिस्ट करेगा, आर एक्स, और ये आर वाई, ये वाले लोड को कौन रेसिस्ट करेगा, आर वाई। और इस लोड की वजह से यहां पे जो मोमेंट ऐसे होगा उसको रेसिस्ट कौन करेगा, ये M Y, M Z, sorry M Z और एम जेड। बात समझ में आया कि नहीं आया? मैं इसको फिर से रिपीट करता हूं क्योंकि डर लगता है ये चीजें आने से। रिजिड ज्वाइंट है, मतलब लोड ट्रांसफर कर रहा होगा, एक सेक्शन से दूसरे सेक्शन पे जा रहा होगा। अगर ये हमें सेक्शन को कमजोर को मजबूत बनाना है तो या तो मुझे पतले वाले का सेक्शन चेंज करना होगा, स्टिफनेस या तो मटेरियल का बढ़ाना पड़ेगा। देखना ध्यान से, स्टिफनेस आ गया ना बात, मैं क्या बोला था, सोम में स्टिफनेस, स्टेबिलिटी और स्ट्रेंथ, ये थ्री एस पे पूरा काम करेगा। अगर ये पतला है तो इसका स्टिफनेस इससे ज्यादा हो तो रेसिस्ट कर ले, या इसका बेंडिंग मोमेंट कैपेसिटी ज्यादा हो जाए, मतलब मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसका ज्यादा हो जाए, बढ़ाएं। तो स्टिफनेस बढ़ाने के लिए यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी और मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ाने के लिए आई, और ये दोनों का प्रोडक्ट को हम लोग बोलते हैं ई आई। ई आई क्या है हम लोग बाद में देखेंगे कि क्या है, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, तो फ्री बॉडी डायग्राम क्या हुआ समझ में आया? यहां पे, यहां से ये रिएक्शंस को इस तरीके से, इस तरीके से आएगा, लोड लेगा, तो यहां पे इस तरीके से और इस तरीके से इसको ये यहां से ये वाला इस तरीके से लोड कैरी करेगा। This is the free body diagram for internal rigid joint.
Internal rigid joint clear है? थोड़ा सा समझ में आएगा इंटरनल रिजिड जॉइंट। अब देखिएगा क्या है, अब मैं आगे बढ़ रहा हूं, इंटरनल हिंज के ऊपर जा रहा हूं कि इंटरनल हिंज क्या है। वो तो रिजिड था, अब इंटरनल हिंज क्या है सिंपल, वो हम लोग देखते हैं कि क्या है। मान लीजिए कोई सेक्शन है इस तरीके से और यहां पे इस तरीके से सपोर्टेड है या हिंज है या कुछ भी मान लेते हैं, इस तरीके से हमने हिंज मान लिया। हिंज बीच में इंटरनल हिंज का मतलब या तो ऐसे दिखेगा या इस तरीके से डार्क दिखेगा, इसको बोलते हैं इंटरनल हिंज, या इसको बोलते हैं पिन जॉइंट। इसको क्या बोलते हैं? Pin joint. अब अगर इस सेक्शन पे अगर मैंने लोड लगाया P2 या P1 और इसके ऊपर फोर्स लगाया P1, तो ये वाला इंटर रिजिड जॉइंट में मोमेंट आता है, यहां पे जो होता है ये मोमेंट कैरी नहीं करता है। वजह क्या है? अगर ये फेल होगा तो ये सेक्शन इस तरीके से क्या होगा, गिर जाएगा। क्या होगा? गिर जाएगा। तो इंटरनल रिजिड जो होता है या तो सिर्फ और सिर्फ एक्सियल फोर्स को रेसिस्ट करेगा और या तो वर्टिकल फोर्स को ही रेसिस्ट करेगा। मतलब क्या होगा, या तो एक्सियल फोर्स हॉरिजॉन्टल रिएक्शन को रेसिस्ट करेगा या तो वर्टिकल रिएक्शन को ही रेसिस्ट करेगा। यहां पे जो नंबर ऑफ रिएक्शंस आते हैं वो क्या आते हैं, दो आते हैं। और यहां पे नेट मोमेंट क्या होगा, अगर ये सेक्शन ऐसा हो गया है तब तो ये सेक्शन फेल हो गया है, इसका मतलब देखो बेंड हो गया है। बेंड होने का मतलब यहां पे एक थीटा बना लिया है, थीटा वन, और यहां पे थीटा टू। हो सकता है थीटा वन थीटा टू बराबर हो जाए, हो सकता है दोनों अलग अलग हो जाएं। तो यहां पे क्या हो गया है, इस तरीके से आ गया है। तो जो जब इंटरनल हिंज होंगे, बट ध्यान से देखना, जब इंटरनल हिंज होंगे तो यहां पे नेट मोमेंट जो होगा वो क्या होगा, जीरो। ये मोमेंट को ट्रांसफर करने के काबिल नहीं है। यहां पे इंटरनल हिंज जो है बी पॉइंट पे, बी पॉइंट यहां पे भी नाम दे रहा हूं, इंटरनल हिंज बी पॉइंट पे टू इंटरनल रिएक्शंस होंगे। क्या क्या कितना होंगे यहां पे, टू इंटरनल रिएक्शंस होंगे। टू इंटरनल रिएक्शंस कौन होंगे, एक्सियल फोर्स मतलब ये वाला और शियर फोर्स, कौन सा? वर्टिकल फोर्स, ये वाला, ठीक है, एक्सियल फोर्स और ये। हमेशा एक चीज याद रखना है यहां से कि एट इंटरनल हिंज, ये वाले पे नहीं, ये वाले पे, at internal hinge moment is always zero, moment is always zero, मतलब M zero, M B, M at B is equal to क्या? जीरो। बड़े ध्यान से देखिएगा, इसका मतलब मैंने क्या बोला, no transfer of bending moment across internal hinge. इसका मतलब क्या है, इंटरनल हिंज हमने क्यों प्रोवाइड किया है, मोमेंट रिलीज इक्विपमेंट बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, मोमेंट रिलीज इक्विपमेंट बोलते हैं। बेंडिंग मोमेंट अक्रॉस ट्रांसफर नहीं कर रहा है, इसका बेंडिंग मोमेंट इसके ऊपर नहीं लेके आ रहा है। इसीलिए जो एज अ सिविल इंजीनियरिंग के डिजाइनर पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करेंगे तो जहां पे बड़े-बड़े स्ट्रक्चर होते हैं वहां पे इंटरनल हिंज प्रोवाइड कर दिए जाते हैं जानबूझ करके कि इसके ऊपर अगर ओवरलोड हो तो ये इंटरनल हिंज टूटे, ये मेंबर खराब ना हो, क्योंकि लोड ट्रांसफर करना स्टार्ट करेगा तो मेंबर खराब होना स्टार्ट होगा, तो इंटरनल हिंज फेल होगा, मेंबर गिर जाएगा, फिर इस मेंबर के ऊपर इंटरनल हिंज दूसरा लगा करके हम लोग काम कर लेते हैं। तो जनरली क्या होता है, बड़े ध्यान से देखिएगा, जो दो फ्लेक्सुरल मेंबर के लिए ज्वाइनिंग पॉइंट है, दो, ये भी फ्लेक्सुरल मेंबर है, ये भी फ्लेक्सुरल मेंबर, दोनों पॉइंट के लिए क्या है, ज्वाइनिंग पॉइंट है, ज्वाइनिंग है। इंटरनल हिंज क्या कर रहा है, टू फ्लेक्सुरल मेंबर का ज्वाइनिंग मेंबर, ज्वाइनिंग पॉइंट है। No transfer of bending moment across the internal hinge, लिख लीजिए, नोट डाल के लिखिएगा, no transfer, no transfer of bending moment, no transfer of bending moment across the internal hinge. अब अगर लोड बढ़ता है, बड़े ध्यान से देखिएगा, इसी वजह से मैंने अभी क्या बोला, कंटिन्यूअस बीम में जनरली डिजाइनर क्या करता है, इस चीज को प्रोवाइड कर देता है। वजह क्या है कि कनेक्ट, कनेक्शन है, यहां पे मूवमेंट ले नहीं रहा है, ट्रांसफर कर नहीं रहा है, तो ब्रिज उरिज में जनरली ऐसा कर देता, दिया जाता है कि अगर इसके ऊपर लोड ज्यादा हुआ तो इंटरनल हिंज टूटे, मेंबर ना टूटे, बराबर। अगर मुझे रेसिस्ट करना है तो इसका मुझे क्या करना पड़ेगा, स्टिफनेस बढ़ाना पड़ेगा। इस सेक्शन का क्या करना पड़ेगा, स्टिफनेस बढ़ाना पड़ेगा। इस सेक्शन का क्या करना पड़ेगा, स्टिफनेस बढ़ाना पड़ेगा।
या तो स्टिफनेस बढ़ा दूं या तो इसका मोमेंट रेसिस्टिंग कैपेसिटी बढ़ा दूं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ाऊं, आई बढ़ाऊं। आई बढ़ाने का मतलब डेप्थ बढ़ा दूं, सिंपल सी बात है। Depth of the section, depth of the beam बढ़ाऊं तो इसका रिजिडिटी का क्या होगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। फ्लेक्सरल रिजिडिटी क्या होता है, बढ़ता है। तो ई आई को हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लेक्सरल रिजिडिटी। ई आई जो कंपोनेंट है उसको क्या बोलते हैं, flexural rigidity. This is the internal. यहां पे मोमेंट एमजेड एमजेड है, वहां पे मोमेंट नहीं है। ये है इंटरनल हिंज। क्लियर है? अब दूसरा के बाद तीसरा जो आएगा इंटरनल रोलर ज्वाइंट। ये सब देखने से डर लगता है, अभी क्लियर होगा, सब कुछ समझ में आएगा फंडा कि ये वाला इंटरनल हिंज क्या कर रहा था, ये वाला इंटरनल हिंज क्या कर रहा था, ये दोनों समझ में आ गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है ना। आगे बढ़ता हूं मैं कि beam with internal roller joint, internal roller joint, beam with internal roller joint में लिखता हूं, इंटरनल रोलर, इंटरनल रोलर, इंटरनल रोलर, आवाज जा रही है आवाज, इंटरनल रोलर। इंटरनल रोलर का कंसेप्ट क्या है समझिएगा। लो, ये क्या है, इंटरनल रोलर। ये पॉइंट ए, बी और सी, इसको बोलते हैं इंटरनल रोलर। इंटरनल रोलर इसका मतलब, अब देखो रोलर के ऊपर ये वाले फोर्स तो पॉसिबल है नहीं। रोलर के पास कित कैसा, टू डायमेंशनल में भी एक ही रिएक्शन, थ्री डायमेंशनल में भी एक ही रिएक्शन। तो बीम के अंदर भी अगर मैं इसको ध्यान से देखना, इसका मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाता हूं, बड़े ध्यान से देखना। तो इसके ऊपर मान लीजिए कोई फोर्स आ रहा होगा, इस तरीके से कोई फोर्स मान लीजिए आ रहा होगा, इस तरीके से कोई फोर्स आ रहा है, मान लेना है, देखते हैं क्या होता है। या इधर लगा दीजिए, कहीं पे लगा लो, कहीं कैसा भी। यहां पे रोटेशन अलाउड है नहीं, रिएक्शन रोटेशन तो हो नहीं सकता है कि होगा रोटेशन, यहां पे रोटेशन होगा, रोटेशन होगा इसलिए रिएक्शन नहीं आएगा। बात को ध्यान से समझिएगा, बातें को हमेशा मैं बात दोनों तरफ से बता रहा हूं। रिएक्शन जहां पे नहीं हो रहा जो चीज वही तो रिएक्शन है। यहां पर मोमेंट होगा, रिएक्शन मोमेंट का रिएक्शन नहीं आएगा। तो ध्यान से देखना आएगा कि यहां पे सिर्फ बी पॉइंट पे मोमेंट एट बी भी क्या होगा, zero. Moment at B reaction point of view से बात कर रहा हूं, बेंडिंग मोमेंट यहां पे क्या है, जीरो, और इसका एक्सियल फोर्स भी इसका क्या होगा, जीरो। मतलब एच एक्स जो है वो क्या है, जीरो, और समेशन ऑफ एम यहां पे कोई मोमेंट जनरेट नहीं होगा। तो यहां पे सिंपल और सिंपल क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ शियर फोर्स रेसिस्ट करेगा, नॉट इक्वल्स टू जीरो। मतलब एक रिएक्शन, अगर मैं इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं तो इसके ऊपर ऐसा, और इसको रिएक्शन को बैलेंस करने के लिए फोर्स कैसा, ऐसा। This is a R B, R B, R B, this is the क्या, shear force, this is the shear force. आपको याद रखना है, इंटरनल हिंज में मोमेंट जीरो, इंटरनल रोलर में मोमेंट भी जीरो, एक्सियल फोर्स भी zero, shear force not equal to zero, internal hinge में moment zero, shear force not equal to zero, axial force not equal to zero. Clear है गुरु? अब चीजें और चीजें को देखते हैं कि क्या है। नेक्स्ट एंड लास्ट क्या है, फोर्थ, इसी में स्लीप रोलर या स्लीप ज्वाइंट और double roller joint, slip joint और double roller joint, double roller joint. अब बड़े ध्यान से देखना, डबल रोलर, मान लीजिए एक बीम है, एक रोलर इस तरीके से गाइडेड है, गाइडेड है, दूसरा रोलर इस तरीके से गाइडेड है। जब भी कभी ऐसा दिख जाए आपको बी पॉइंट पे, तो रोलर जब भी है तो एक्सियल फोर्स क्या होगा, जीरो। यहां पे एक्सियल फोर्स क्या होंगे, हॉरिजॉन्टल फोर्स क्या होंगे, हॉरिजॉन्टल या एक्सियल फोर्स क्या होगा, जीरो। और गाइडेड रोलर है तो मोमेंट यहां पे क्या होता है, होता है ना, तो यहां पे होगा क्या, shear force not equal to zero, मतलब कुछ ना कुछ होगा। Moment at B not equal to zero. अब देखो कहानी, और क्या लोगे इससे ज्यादा खुल करके, इसमें कुछ भी है ही नहीं दोस्त। तो देखो चार कंडीशन बताया कि इंटरनल रोलर है तो ऐसा, स्लिप जॉइंट और डबल रोलर जॉइंट है तो ऐसा। वजह क्या है, डबल रोलर या गाइडेड रोलर में, गाइडेड रोलर में एक एक्स्ट्रा मोमेंट आ रहा था ना कि मोमेंट उसका रिएक्शन होगा, मोमेंट नहीं होगा। मैंने दरवाजा वाला एग्जांपल दिया, मैंने समझाया, तो ये चीजें ये वाला क्लियर। अब चीजें लास्ट मैं पहले थोड़ा सा समझाता हूं इन दोनों को कंबाइंड करके कि सिचुएशन हो क्या रहा है। ठीक है, सिचुएशन हो क्या रहा है और ये सब बातें हम लोगों ने किया क्यों है वो हम लोग को समझना है। मैंने शुरुआती लेक्चर में मैंने समझाया था आपको, अभी बोला था कि हम लोग Strength of Materials में डिटर्मिनेट बीम का या डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर का एनालिसिस करते हैं। अब डिटर्मिनेसी हम लोग कैसे निकालें, ये कैसे करना होगा, ये हम लोग को देखना पड़ेगा। इनडिटर्मिनेसी कैसे निकालते हैं ये भी देखना पड़ेगा, कितने डिग्री से इनडिटर्मिनेट है ये भी देखना पड़ेगा। उसके बाद फिर हम लोग धीरे धीरे हौले हौले आगे बढ़ते जाएंगे, आगे क्लियर होता चला जाएगा कि क्या हो रहा है। तो मैं इसको इरेज करता हूं और सबसे पहले ही बात नंबर ऑफ इक्विलिब्रियम कंडीशंस देखते हैं, फिर डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेसी देखते हैं, फिर हम लोग कुछ एग्जाम्पल देखेंगे कि किसी भी सेक्शन का छोटा सा बेसिक अभी हम लोग बना रहे हैं। हालांकि ये स्ट्रक्चरल एनालिसिस में degree of indeterminacy, truss, column, truss, frame, beam, सब कुछ का हम लोग देखेंगे कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। लेकिन अभी हम लोग बीम बीम का थोड़ा सा देख पर लेते हैं कि क्या हो रहा है। तो सबसे पहले नंबर ऑफ इक्विलिब्रियम कंडीशन हम लोग देखते हैं। नंबर ऑफ इक्विलिब्रियम कंडीशन, हम लोग ज्यादातर जो बात करते हैं वो टू डायमेंशनल पे ही बात करते हैं। ठीक है, तो टू डायमेंशनल में नंबर ऑफ इक्विलिब्रियम कंडीशन कितने होते हैं, थ्री होते हैं। थ्री कौन कौन से होते हैं जो हम लोग बहुत शुरू से ही देख रहे हैं। Summation of F X is equals to zero, summation of F Y is equals to zero और summation of, M is equals to zero.
Summation of M Z is equal to zero या नॉर्मल एम लिखा जाए, summation of M is equal to zero. ये तीन नंबर ऑफ इक्विलिब्रियम कंडीशन होते हैं। इसी में थोड़ा सा और एडवांस हम लोग देखते हैं कि अगर इंटरनल हिंज प्रेजेंट होगा तो हम लोग क्या करेंगे। ठीक है, if internal hinge present then, if internal hinge present then one equilibrium conditions जो होगा एडिशनल प्रोवाइड किए जाएंगे। ठीक है, अगर इंटरनल हिंज प्रेजेंट है तो इंटरनल हिंज अगर प्रेजेंट है तो यहां पे वन एडिशनल इक्विलिब्रियम कंडीशंस मेरे पास एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। अगर एन हिंज है, ध्यान से देखिएगा, एन इंटरनल हिंज है, एन इंटरनल हिंज है तो n number of equilibrium condition मुझे मिल गए। अब इसका यूज क्या होगा ये हम लोग देखेंगे। इंटरनल हिंज है तो वन इक्विलिब्रियम कंडीशन, ये हम लोग को याद रखना है। इंटरनल हिंज है तो हम लोग क्या करेंगे, याद रखेंगे, एक इक्विलिब्रियम कंडीशन एक्स्ट्रा मेरे को मिल गए। एक्सटर्नल इक्वेशंस जो है वो तो है ही, जो हमारे पास तीन है ये तो है ही, और अगर इंटरनल हिंज किसी तरीके से मेरे को दिख गए हैं, इंटरनल हिंज जो ये वाला यहां पे मैंने बताया था, तो हमारे को एक इक्विलिब्रियम इक्वेशन एक्स्ट्रा मिल गए। और एन इंटरनल हिंज है तो n number of equilibrium condition extra मिल गए। आपको याद रखना है। यहीं पे मैं इसी बोर्ड पे लिखता हूं degree of, degree of indeterminacy, degree of indeterminacy, degree of indeterminacy हम लोग इसको रिप्रेजेंट करते हैं डीएसई से। तो डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेसी कैसे निकालते हैं? Number of reactions available, number of reaction, reaction किसका होगा, नंबर ऑफ सपोर्ट रिएक्शन, चलो पूरा ही लिखो, number of support reaction, reactions minus number of equilibrium condition. इन दोनों का जो डिफरेंस है ना, इन दोनों का जो डिफरेंस है that is actually degree of indeterminate या in degree of indeterminacy. Degree of indeterminacy का मतलब क्या है, अभी हम लोग थोड़े से और बात करेंगे, अभी दो, दो चार पांच मिनट के लिए बस ये समझो कि हाँ डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेसी कैसे निकालेंगे, नंबर ऑफ सपोर्ट रिएक्शंस में से माइनस करेंगे number of equilibrium conditions. Clear है? इतना याद रखो अभी अभी फिलहाल के लिए। जैसे ही इसको खत्म करेंगे फिर हम लोग समझेंगे, एग्जाम्पल से समझेंगे कि क्या मैं बोल रहा था। अब यहां पे डीएसई आने का दो तीन कंडीशन है कि डीएसई अगर जीरो आ जाए, आ सकता है। कंडीशन दूसरा डीएसई ग्रेटर देन जीरो आ जाए। तीसरा कंडीशन है डीएसई लेस देन जीरो आ जाए। गुरु यही हो सकता ना, जीरो आ सकता है, जीरो से ज्यादा आ सकता है और जीरो से कम आ सकता है। जब डीएसई जीरो या जीरो से ज्यादा होगा तो हम लोग बोलते हैं कि स्टेबल होगा। इसको मैं पूरा लिखता हूं, if DSE is equals to zero then structure is statically stable and determinate. लिखता हूं, structural is, structure is, is statically stable and determinate. Structure is statically stable and determinate. Greater than zero हो तो structural is, structure is statically stable and indeterminate. DSE less than zero है तो स्ट्रक्चर इज अनस्टेबल।
Structure is unstable and determinate. क्या है? Structure is unstable and determinate. Clear है? अब बड़े ध्यान से देखिएगा कि हम लोग इस पे बात क्या कर रहे हैं। हमें फोकस क्या करना है? स्टेबल, स्टेबल और अनस्टेबल। हमें फोकस कहां करना है? डिटर्मिनेट और इनडिटर्मिनेट। हमें फोकस कहां पे करना है? Structure is statically stable and determinate. Structure stable है बट इनडिटर्मिनेट है। स्ट्रक्चर अनस्टेबल है बट डिटर्मिनेट है। क्लियर है? बट हमें ध्यान देना है एडिशनल, अभी बोलूंगा तो घिसपिच हो जाएगा। चलो पहले हम इसके ऊपर रिएक्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन करने के बाद हम लोग को समझ में आ जाएगा थोड़ा सा, फिर हम लोग एडिशनल एक और कॉन्सेप्ट इस पे समझेंगे। इसमें कुछ एक्सेप्शनल केस भी है, कुछ अलग से थ्योरी है कि अगर रिएक्शन जो होना चाहिए वो नॉन पैरेलल होना चाहिए और नॉन कॉन्कुरेंट होना चाहिए। अगर पैरेलल हो गया सारे के सारे रिएक्शन तो वो लीनियरली अनस्टेबल है, और अगर कंकुरेंट हो गया सारे के सारे रिएक्शंस तो ये भी अनस्टेबल है। अब कौन सा अनस्टेबिलिटी है? तो रोटेशनल अनस्टेबिलिटी है, रोटेशनल अनस्टेबिलिटी है। हम लोग उसके बारे में बात करेंगे। क्लियर? अब हम लोग को थोड़े से शुरुआत से समझने हैं कि बीम, जितने टाइप के बीम हम लोगों ने देखा है वो सारे के सारे बीम डिटर्मिनेट हैं, स्टेबल हैं या अनस्टेबल हैं। सारे के सारे बीम को हम लोग देखेंगे कि क्या है। फटाफट फाइव मिनट में समझ में आ जाएगा कि क्या है। याद रखना है डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेसी। इनडिटर्मिनेसी का मतलब क्या है समझना। अगर इनडिटर्मिनेसी का मतलब ज्यादा आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, तो स्टेबल है, और इनडिटर्मिनेट है इसका मतलब कि जितने जो मेरे पास रिएक्शंस अवेलेबल हैं और नंबर ऑफ रिएक्शंस ज्यादा होंगे और ये कम होंगे तभी तो ये पॉजिटिव आएंगे। तो अननोन जो है वो ज्यादा है और नोन जो है निकालने का मेरे पास औजार जो है वो कम है, तो क्या मैं अननोन को नोन कर पाऊंगा क्या, डिटरमाइन कर पाऊंगा क्या? नहीं कर पाऊंगा।
ये चीज बताता है कि आपके पास जो नंबर ऑफ अननोन रिएक्शंस हैं या नंबर ऑफ अननोन टर्म हैं, आप उसको डिफाइन नहीं कर पाओगे जब तक जितने डिग्री से इनडिटर्मिनेट हो रहा है उतने एडिशनल आप इक्वेशन नहीं लाओगे तब तक। तो ये सब चीजों का यूज डिफ्लेक्शन के टॉपिक का यूज होता है, क्योंकि अभी तक हम लोगों ने डिफ्लेक्शन के बारे में कुछ नहीं बोला। तो डिफ्लेक्शन का टॉपिक जब हम लोग पढ़ेंगे वहां से हम लोग टर्म लाते हैं कि अगर एक कंटिन्यूअस बीम है तो कोई सपोर्ट के ऊपर डिफ्लेक्शन जो होना चाहिए वो बराबर होना चाहिए, वहां से हम लोग टर्म लेके आए। मतलब जितने डिग्री से इनडिटर्मिनेट होगा उतने रिएक्शंस और उतने इक्विलिब्रियम कंडीशंस और उतने हमें डाटा और एक्स्ट्रा सोल्व करने के लिए लाने पड़ेंगे, कंडीशंस और लाने पड़ेंगे, तब मैं यूज कर पाऊंगा ये। तो जब तक आप जानोगे नहीं कि कितने डिग्री से इनडिटर्मिनेट हो रहा है तो नंबर ऑफ कंडीशंस कहां से लाओगे। तो वो चीज जानने के लिए हम लोग ये सब चीजें यूज करते हैं कि कितना से है, स्टेबल है क्या अनस्टेबल है। तो मैंने शुरू में ही समझाया था कि स्टेबिलिटी, स्टिफनेस और स्ट्रेंथ का ही लड़ाई है पूरे Strength of Materials में। तो मैं इसका इस सब कॉन्सेप्ट का यूज करके थोड़े से एग्जाम्पल के मूड पे आता हूं। एग्जाम्पल सात आठ करते हैं, देखते हैं छोटा मोटा जो सोम में जनरली यूज होगा उसके लिए, ताकि हम लोग को समझ में आए कि हम लोग सोम में क्या क्यों पढ़ते हैं, यही तीन डिटर्मिनेट का कर पाते हैं। ये एग्जाम्पल सबसे पहले हम लोग शुरू में पढ़े थे कैंटिलीवर बीम। कैंटिलीवर बीम क्या है, इस तरीके से कैंटिलीवर है। मान लीजिए यहां पे कोई लोड है P, इस लोड को हम लोग पॉइंट लोड बोलते हैं। हम लोग लास्ट में ये चीज देख लेंगे, पॉइंट लोड यूडीएल होता है, यूवीएल होता है, कंसंट्रेटेड मोमेंट होता है, यूडीएल मोमेंट होता है, वो सब हम लोग देखेंगे। अभी बस ध्यान से देखिएगा। यहां पे देखिएगा एक रिएक्शन, दो रिएक्शन और तीन रिएक्शन। ध्यान से देखना, नंबर ऑफ रिएक्शन कितने, थ्री, और इक्विलिब्रियम कंडीशन हमारे पास कितने अवेलेबल हैं, इक्विलिब्रियम कंडीशन कितने, थ्री। तो इस कंडीशन का डीएसई कितने, number of reactions minus number of equilibrium condition कितना, जीरो। तो जब डीएसई जीरो होता है तो ये सेक्शन दो चीज को बताता है कि भैया ये तो स्टेबल है और क्या है, डिटर्मिनेट है।
दूसरा एग्जांपल अगर मैं देखूं कि सिंपली सपोर्टेड का लेते हैं, ध्यान से देखिएगा, सिंपली सपोर्टेड का लेते हैं, कोई यू लोड इस तरीके से डाल दो, कितने रिएक्शन, एक रिएक्शन और एक, दो रिएक्शन और एक, तीन रिएक्शन, एक रिएक्शन, दो reaction, three reaction. Number of reactions कितने, three. Number of equilibrium conditions कितना, इक्विलिब्रियम मैं थोड़ा काम चोरी कर रहा हूं समझिएगा, थ्री। तो डीएसई कितना, three minus three that is zero. इसका मतलब stable and determinate, stable and determinate. Stable पूरा नहीं लिख रहा हूं, डिटर्मिनेट पूरा नहीं लिख रहा हूं, S and D, stable and determinate. तीसरा, कोई भी आप ओवरहैंग ले लो, ओवरहैंग भी ले लोगे तो सिंपली सपोर्टेड का एक स्पेशल केस है। मान लीजिए डबल ओवरहैंग ले लिए हमने, क्या दिक्कत होगा, यहां पे भी रिएक्शंस दो और एक तीन, तो ये भी डीएसई कितना, three reaction minus three equilibrium that is zero. ये भी क्या है, S and D, stable and determinate, stable and determinate. अब देखना SSC JE में क्वेश्चन पूछे गए हैं, कन ये प्रोब्ड कैंटिलीवर बीम क्या है, propped cantilever beam, number of reaction one, number of reaction two, number of reaction three, two one और थ्री, और एक रिएक्शन एक और ये वाला, तो ये चार। तो नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने, number of reaction of support कितना, फोर, इक्विलिब्रियम कंडीशन कितना, थ्री, तो डीएसई कितना, reaction minus equilibrium condition, चार माइनस तीन कितना, एक। जब जीरो होता है या जीरो से ज्यादा होता है तो ये क्या होता है, स्टेबल होता है, एंड ग्रेटर देन जीरो तो इनडिटर्मिनेट होता है। इसका मतलब मुझे इस सेक्शन को एनालिसिस करने के लिए जो इक्विलिब्रियम इक्वेशन कंडीशंस हमारे पास अवेलेबल हैं, summation of F X equals to zero, summation of F Y zero, summation of M equals to zero से काम नहीं चलने वाला है। मुझे एक एडिशनल कॉन्सेप्ट लाना पड़ेगा इसके लिए कि यहां पे डिफ्लेक्शन जो होना है वो क्या होना है, जीरो होना है। तो नंबर कितना डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेसी वन, तो एक कंडीशन एक्स्ट्रा हमें लेके के आना पड़ेगा कि deflection of this point is equals to zero.
जब हम डिफ्लेक्शन ऑफ जीरो इस तरीके से करेंगे कहानी सोल्व हो जाएगा। अभी हम लोग इस पे घुसना नहीं है, अंदर ज्यादा नहीं जाना है। अभी हम लोग को बस ये समझना है कि डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेसी का मतलब क्या, वन, वन का मतलब आपको ये तीन से काम नहीं चलेगा, आपको एडिशनल कॉन्सेप्ट लेके आना होगा और वो हम लोग डिफ्लेक्शन से लेके आएंगे। एग्जाम्पल नंबर फाइव, और क्या मैंने पढ़ा था, सिंपली सब फिक्स्ड, फिक्स्ड एक दो और तीन, एक दो और तीन, तो तीन यहां पे और तीन यहां पे, नंबर ऑफ रिएक्शंस कितना छह, नंबर ऑफ इक्विलिब्रियम कंडीशंस कितना, इक्विलिब्रियम कंडीशंस कितना थ्री, तो डीएसई कितना six minus three that is three. बाप रे बाप, समझ में आया? इसका मतलब हमारे पास सोल्व करने का औजार कितना है तीन, इसके पास अननोन छह, थ्री इक्वेशंस और मुझे कहीं ना कहीं से एडिशनल इक्वेशंस मुझे चाहिए फिक्स्ड बीम को क्या करने के लिए, यूज करने के लिए। फिक्स्ड बीम को एनालिसिस करने के लिए मुझे एडिशनल कितना चाहिए गुरु, थ्री इक्वेशंस चाहिए। तो थ्री अगर अवेलेबल है तो ये तो स्टेबल है, पॉजिटिव में है तो स्टेबल है एंड इनडिटर्मिनेट है। देख लेना स्पेलिंग, डिटर्मिनेट गलती लग लिख रहा है, I N D E T E R होगा, इनडिटर्मिनेट, ठीक है, जल्दबाजी में। नेक्स्ट क्या है, मान लीजिए कंटिन्यूअस बीम है, इस तरीके से देख लो, ये है कितना नंबर ऑफ रिएक्शंस। अब, अब मैं इतना बार बार एरो नहीं बनाऊंगा, अब, अब हमें आदत हो गया है। फिक्स है तो थ्री, रोलर है वन, हिंज है तो दो। कितने number of equations, number of reactions कितने, नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने, three plus one plus two six. Number of equations कितने, इक्विलिब्रियम इक्वेशंस, इक्वेशंस का मतलब इक्विलिब्रियम इक्वेशंस कितने होते हैं थ्री। डीएसई कितने, six minus three that is three, मतलब थ्री ये क्या है, स्टेबल है एंड आई एन डिटर्मिनेट है, स्टेबल है एंड इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर है, स्टेबल है एंड इनडिटर्मिनेट है, ठीक है। अब हम लोग को एक्स्ट्रा और हम लोग को देखते हैं और कुछ चीजें देखते हैं कि क्या है। अभी अनस्टेबल का नहीं देखें, वो भी देखेंगे। और भी एक दो कंडीशन इंटरनल हिंज नहीं यूज किए हैं, पहले मैं जहां चाह रहा था ये सब यूज कर पाए, कर लेते हैं, ठीक है।
तो रोलर वोलर अंदर में देखने के बाद बीम के अंदर घबराना नहीं है भाई, हम लोग बेस बनाए हैं तो उसका यूज भी करेंगे, घबराना बिल्कुल नहीं है स्ट्रक्चर व स्ट्रक्चर से। अब कोई एक ऐसा एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए ये हिंज है, ठीक है, सपोर्ट है रोलर, और क्या ले लूं, रोलर ले लूं, रोलर ले लूं, रोलर ही ले लेता हूं, रोलर और एक और रोलर ले लो इस तरीके से। एक हिंज यहां पे, एक हिंज यहां पे, एक हिंज यहां पे ले लिया, ठीक है। चलो फिलहाल अभी यहां पे नहीं लेते हैं, लेकर के देख लेंगे, कोई बात कंसेप्ट, कंसेप्ट होना चाहिए, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो ये हिंज बड़े ध्यान से देखना, यहां पे नंबर ऑफ रिएक्शंस दो, हिंज है, एक्सटर्नल हिंज है तो नंबर ऑफ रिएक्शंस दो जो मैंने बताया। यहां पे रोलर है तो नंबर ऑफ रिएक्शंस वन, रोलर है तो वन और रोलर है तो वन। नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने, number of reaction, support reaction कितना, अब पूरा लिखना पड़ेगा लैंग्वेज संभाल के, कितना, two plus one plus one plus one मतलब three plus two five. Number of equilibrium condition कितने, हमारे पास ऑलरेडी तीन तो है ही, और मैंने क्या समझाया था गुरु कि जितने इंटरनल हिंज उतने नंबर ऑफ इक्वेशंस मुझे और दे देगा, तो कितने हैं, तो प्लस टू है। तो डीएसई कितना, डिग्री ऑफ स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी कितना, five number of reaction minus number of equilibrium condition क्या, फाइव, दैट इज जीरो। इसका मतलब ये क्या है, स्टेबल है एंड डिटर्मिनेट है, ठीक है, स्टेबल है और इनडिटर्मिनेट है। अब बड़े ध्यान से देखना, दूसरा क्वेश्चन इसी में, इसी को मैं चेंज कर रहा हूं, सेम चीज। अब नंबर ऑफ रिएक्शंस मैंने एक और हिंज यहां पे डाल दिया, देखना यहां पे हिंज मैंने क्या कर दिया और डाल दिया, तो नंबर ऑफ रिएक्शंस मेरे पास उतना ही है, two plus one plus one plus one मतलब फाइव, और नंबर ऑफ इक्विलिब्रियम कंडीशंस कितने हो गए, अ, तीन तो पहले थे ही, summation of F X equals to zero, summation of F I equals to zero and summation of M equals to zero, और प्लस कितने इंटरनल हिंज, एक दो तीन, तो यहां पे कितने हो जाएंगे, थ्री, तो कितना हो जाएगा, फाइव माइनस सिक्स, तो कितने हो जाएंगे, माइनस वन, अनस्टेबल। क्या हो जाएंगे? अनस्टेबल। बात समझ में आया? अब इसी तरीके से कुछ भी आए, कहीं भी आए, कैसे भी आए, अब ध्यान से देखना, एक और एग्जांपल अनस्टेबल का लेता हूं। मान लीजिए ये है इंटरनल हिंज, यहां पे है, नंबर ऑफ सपोर्ट रिएक्शंस थ्री, तो लिखता हूं मैं नंबर ऑफ सपोर्ट रिएक्शंस कितना, three, number of equilibrium condition कितना, थ्री, और एक इंटरनल हिंज है तो प्लस वन, फोर, कितना हो गया, फोर। डीएसई कितना, number of reactions minus equilibrium minus one, मतलब अनस्टेबल। तो अनस्टेबल तो है ही, लेकिन डिटर्मिनेट है। अनस्टेबल है लेकिन डिटर्मिनेट है, अनस्टेबल है लेकिन डिटर्मिनेट है। अब मैं एक कमेंट यहां पे दे रहा हूं, समझना, एक कमेंट मैं दे रहा हूं यहां पे कुल मिला करके कि जो भी इनडिटर्मिनेट होंगे, जो भी सेक्शन इनडिटर्मिनेट होंगे वो ज्यादा इकोनॉमिकल होंगे, वो ज्यादा क्या होंगे, इकोनॉमिकल होंगे। अब क्यों, उसका लॉजिक मैं अब देता हूं। थोड़े देर के लिए उस लॉजिक को मान लेना है कैसा होता है। जब हम लोग डिफ्लेक्शन टॉपिक पढ़ेंगे तो हम लोग देखेंगे कि क्यों ऐसा हो रहा था, ठीक है। ये है, इसको नोट में लिखिएगा, नोट बना करके लिखिएगा, ये है। तो अनस्टेबल, स्टेबल, डिटर्मिनेट और इनडिटर्मिनेट समझ में आ गया। ये चीजें थोड़ा सा शुरुआत है बेसिक को बनाने के लिए कि क्या है ये। ध्यान से देखिएगा, नोट मैं लिख रहा हूं, नोट। अब जो आपको पहले सुने हो, किसी टीचर से पढ़े थे आप लोगों ने पहले, उस टीचर का बोलना था, उसको मैं प्रूफ कर रहा हूं कि वो कंप्लीटली गलत बोला था, उसको मैं प्रूफ कर रहा हूं। आपको बोला गया था कि फिक जो सिंपली सपोर्टेड होता है वो सबसे बढ़िया होता है, कंप्लीटली गलत है, उसको मैं मैथमेटिकली प्रूफ करता हूं कि गलत स्टेटमेंट है। कौन बोला था मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन इसको करेक्ट कर लीजिएगा। अगर किसी लोग ने कॉन्सेप्ट बनाया होगा तो आप इसको इंप्रूव कर लीजिएगा। अगर ये हिंज है और ये रोलर है, ठीक है। और इसके ऊपर पॉइंट लोड अगर हमने लगाया तो इसके ऊपर मैंने क्या बोला था, यहां पे बेंडिंग होगा, डिफ्लेक्शन होगा इस तरीके से। यहां पे क्या होगा, डेल्टा मैक्स होगा, सेंटर पे डिफ्लेक्शन मैक्सिमम होगा। अगर मैं लोड डाल रहा हूं, मान लीजिए पॉइंट लोड डाल रहा हूं इस तरीके से, तो अगर मैंने एक फिक्स्ड बीम लिया, लेंथ वेंथ सब कुछ सेम है, इस जो, जो इसका थिकनेस है वही इसका थिकनेस है, जो ये मटेरियल है वही मटेरियल, सब कुछ सेम है, लेंथ वेंथ सब कुछ सेम है। तो यहां पे जो देखा गया है कि यहां पे तो बेंडिंग होगा नहीं, यहां पे बेंडिंग होगा नहीं, तो बेंडिंग कहां से होगा, ये इस तरीके से बेंडिंग होगा। कहां से, इस तरीके से, इस तरीके से बेंडिंग होगा। यहां पे सेंटर जो होगा, this is the delta max. मान लीजिए पॉइंट लोड हमने पी लगाया, तो ये जो डेल्टा मैक्स आता है, ध्यान से देखना, यहां पे जो सिंपली सपोर्टेड में डेल्टा मैक्स जो आता है, ये आता है PL Q divided by 48 EI। क्या होता है, PL Q divided by 48 EI। Fix support में जो आता है डेल्टा मैक्स जो आता है वो इसका वन फोर्थ आता है, किसका, PL Q divided by 48 EI। PL Q divided by 48 EI। थोड़े देर के लिए आपको समझना है, मतलब जो डिफ्लेक्शन ये दे रहा है वो उसका डिफ्लेक्शन का वन फोर्थ फिक्स सपोर्ट दे रहा है। अब जब आरसीसी मैंने पढ़ाया था तो मैंने क्या समझाया था कि जो बीम होता है वो फ्लेक्सरल मेंबर है, डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया को जरूर जस्टिफाइड करना होता है। जब देखो, जब डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया को अगर मुझे यही लोड को लेना है और डिफ्लेक्शन उसके बराबर हो तो मुझे ईआई को क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा। इसका मतलब या तो इस मटेरियल का, इस मटेरियल का स्टिफनेस बढ़ाऊं या मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ाऊं तो डिफ्लेक्शन क्या होगा, घटेगा। क्या होगा, डिफ्लेक्शन क्या होगा, घटेगा। ध्यान से देखो, लोड उतना ही रखना चाह रहा हूं, लेंथ उतना ही रखना चाह रहा हूं, तो मुझे क्या करना चाहिए, ई बढ़ाना पड़ेगा, मतलब stiffness, stiffness of the material बढ़ाना पड़ेगा और मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा। जब स्टिफनेस में बढ़ाऊंगा, मटेरियल स्ट्रॉन्ग करूंगा, मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ाऊंगा, मतलब B D Q by twelve मैं लिखूंगा, बी और डी मतलब डेप्थ में बढ़ाऊंगा तो सेक्शन का मटेरियल क्या होगा, ज्यादा यूज होगा। इसका मतलब ये क्या है, अनइकोनॉमिकल है, अनइकोनॉमिकल है with respect to this one, ये इकोनॉमिकल है।
ये क्या है? इकोनॉमिकल है। तो फिक्स्ड बीम जो है more economical than simply supported beam. आप यहां से ये चीजें लिखोगे, इस चीज को समझोगे कि क्यों हो रहा है। क्लियर है? तो हमेशा आपको याद रखना है कि डिटर्मिनेट, ये इसका प्रूफ है। कॉस्ट भी बढ़ा होगा, बड़ा ज्यादा मटेरियल यूज करोगे तो कॉस्ट बढ़ेगा, स्टिफनेस बढ़ाओगे कॉस्ट बढ़ेगा, तो कॉस्ट बढ़ेगा, उसमें कार्बन का और भी अलग-अलग एलॉय यूज करोगे, उसको मटेरियल में यूज मिक्स करोगे अलग-अलग, अ, प्रॉपर्टी बढ़ाने के लिए, तो मटेरियल तो कॉस्ट बढ़ेगा ही। तो हमेशा हमेशा एक चीज याद रखिएगा, मोर इनडिटर्मिनेट बीम जो होता है मोर इकोनॉमिकल होता है। That's why indeterminate beam is more economical than determinate beam. तो अब लिख लीजिएगा, indeter indeter indeterminate beam more economical than determinate beam, आपको याद रखना है। ये है कहानी छोटा सा अनस्टेबिलिटी का। ये अब एक्सेप्शनल केस पे मैं आता हूं, दो एक्सेप्शनल केस जो मैंने बोला उसके ऊपर आता हूं कि मैंने बोला कि अनस्टेबल होगा कब, जब मल्टीपल रिएक्शंस, सारे के सारे रिएक्शंस जो हैं वो पैरेलल हो जाएं तो ये अनस्टेबल हो जाएगा। इसको भी हम लोग देखते हैं पांच मिनट में कि क्या हो रहा है। हालांकि इसका एक्सप्लेनेशन मैंने दिया है, लेकिन फिर भी इसको और देखिएगा अच्छे तरीके से, बड़े ध्यान से। नोट, नोट में ही है दो पॉइंट। अगर कोई बीम है, सारे के सारे सपोर्ट रोलर हैं, सारे के सारे सपोर्ट रोलर हैं, बड़े ध्यान से देखिएगा, या एक और सेक्शन ऐसा बना हुआ है, बनाने में थोड़ा अच्छा खासा, ऐसा है, ये रोलर है तो ये क्या है, एक, एक रिएक्शन है, ये रोलर है तो इसका वर्टिकल रिएक्शन है, ये क्या है, रिएक्शन है। इस सारे के सारे रिएक्शन इस पॉइंट पे कंकरेंट हो रहे हैं। और यहां पे एक रिएक्शन ये है, एक रिएक्शन ये है, ये रिएक्शन ये है, सारे के सारे रिएक्शंस जो हैं पैरेलल हैं। एक भी रिएक्शन ऐसा नहीं है जो ऐसा है। जब भी कभी ऐसा हो तो मैंने क्या बोला है कि ये क्या है, अनस्टेबल है, क्योंकि अगर कभी ऐसा लोड आ गया तो ये क्या होगा, स्लिप आउट हो जाएगा, ये होगा। तो जब if theta not equals to 90 degree, ध्यान से देखिएगा क्या है, if theta not equals to 90 degree, ये वाला ये है theta not equals to 90 degree, then beam is unstable, then beam is unstable. इसका मतलब समेशन ऑफ एफ एक्स जो है नॉट इक्वल्स टू जीरो है। इसका मतलब एक्स डायरेक्शन में क्या होगा, कहानी खत्म। इसका मतलब all reactions are parallel, then linear instability will be exist. All reaction parallel, then linear instability exist. इसका मतलब ये क्या है, लीनियर अनस्टेबल है। और ये कंकरेंट हो रहे हैं, सारे के सारे रिएक्शन कहां हैं, कंकरेंट हैं। तो इसको अगर मैंने एक बार फोर्स लगा दिया, इस तरीके से फोर्स लगा दिया, तो ये पेंडुलम की तरह ऐसे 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 होते रहेंगे। इसका <laughs> मतलब क्या है, एंगुलर अनस्टेबिलिटी। ठीक है, इसका मतलब नेट मोमेंट यहां पे जीरो नहीं है, क्या है, मोमेंट होता रहेगा। Summation of M X not equal to zero, angular instability. ठीक है, तो देखो डीएसई जो होगा, मान लीजिए डीएसई निकालूंगा मैं अगर उस तरीके से, एक्सेप्शनल क्यों है ये बात समझ में आया कि रिएक्शंस कितना, एक दो तीन माइनस इक्विलिब्रियम इक्वेशंस तीन जीरो, जीरो होता है तो क्या होता है, स्टेबल होता है। लेकिन एक्सेप्शनल इसीलिए तो है कि स्टेबल कब होगा, जब ये नॉन कॉन्कुरेंट होगा तब स्टेबल होगा, कंकुरेंट हो रहा है तो अनस्टेबल होगा। तो यहां पे ये लॉजिक काम नहीं करेंगे, इसलिए मैंने नोट में एक्सेप्शनल समझाया हूं मैं, इसलिए ये बात बताया हूं, ठीक है। यहां पे भी देखो, यहां पे भी देखो डीएसई कितना होगा, नंबर ऑफ रिएक्शंस कितना, तीन माइनस थ्री जीरो। इसका मतलब जीरो का मतलब क्या होता है, स्टेबल और डिटर्मिनेट। तो स्टेबल है क्या, ये लीनियर अनस्टेबल है, इसका मतलब ये भी वैलिड नहीं है। इसका मतलब दो केस हैं, जब कंकरेंट हो रहे होंगे और सारे के सारे रिएक्शंस पैरेलल हो रहे होंगे तो ऐसा ये वाला कंडीशन वैलिड नहीं है। तो यही तो एक्सेप्शनल था, इसलिए तो मैंने बताया कि अभी बताऊं। बस छोटा सा है types of load. Types of load आप सब लोग जानते हैं, इसमें कोई बहुत बड़ा बात है नहीं। Types of load, types of load, first load point load या कंसंट्रेटेड, पॉइंट लोड या कंसंट्रेटेड लोड, इसको यहीं पे रखते हैं। दूसरा क्या है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, और इसको शॉर्ट फॉर्म में यूडीएल बोलते हैं। यू मतलब यूनिफॉर्मली, डी का मतलब डिस्ट्रीब्यूटेड, एल का मतलब लोड। पहले ये दो पे बात करते हैं। पॉइंट लोड का मतलब बहुत ज्यादा एरिया के बारे में नहीं बात करते हैं, कोई एक सिंगल पॉइंट पे सारे के सारे लोड हम लोग मान लेते हैं कि सारे के सारे लोड क्या है, सिंगल पॉइंट पे लग रहे हैं। जैसे चाहे वो बीम कैसा भी हो, अब मैं सीधा सीधा सिर्फ और सिर्फ पॉइंट लोड को रिप्रेजेंट कर रहा हूं, और ये तो मैं शुरू से करते ही आ रहा हूं कि कहीं पे एक पॉइंट लोड, दूसरे point load, multiple point load, हो सकता है इसका P1 हो, इसका P2 हो, इसका P3 हो। तो ये वाले लोड क्या लग रहा है, एक पॉइंट के ऊपर लग रहा है।
ठीक है, तो इसको बोलते हैं point load. Uniformly distributed load का रिप्रेजेंटेशन जो है, जो इस तरीके से है, या तो इस तरीके से दिख जाए आपको, या आपको इस तरीके से दिख जाए, इस तरीके से दिख जाए। दोनों दोनों को नाम क्या है, यूडीएल ही है। यूडीएल का रिप्रेजेंटेशन होता है W किलो न्यूटन पर मीटर। ये L1 लेंथ के लिए अवेलेबल है और ये मान लेता हूं ये L2 लेंथ के लिए अवेलेबल है। ठीक है, होता क्या है इस चीज को समझिएगा, थोड़ा सा बात करता हूं बात एक्स्ट्रा, या जब पढ़ाएंगे तो हम लोग बात करेंगे, बस अभी देख लो कि यहां पे अगर इस लोड को मुझे रिप्रेजेंट करना पड़ जाए इस तरीके से, मान लीजिए कोई एक बीम है इसी तरीके से यहीं पे, तो ये W किलो न्यूटन पर मीटर कितने मीटर पे है, तो W किलो न्यूटन पर मीटर कितने मीटर पे है, L1 मीटर पे है। तो मीटर से मीटर अगर कैंसिल करते हैं तो W into L one kilo newton में आ जाता है। ये वाला जो होता है P1 जो होता है किलो न्यूटन में ही रिप्रेजेंट होंगे, या न्यूटन में या किलो न्यूटन में। P2 जो है ये सब के सब किलो न्यूटन में, P3 जो होंगे किलो न्यूटन में। इसका मतलब अगर मैं इसको लोड पे मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो इसके इसके वाले ये लेंथ जो L1 है इसके बीचों बीच कहीं पे हम लोग एक पॉइंट लोड इस यूडीएल को रिप्लेस करके W into L one kilo newton का एक पॉइंट लोड रेसिस्ट डाल सकते हैं। यूडीएल को रिप्लेस करके इसके सीजी के ऊपर, इसके सेंटर पोजीशन पे हम लोग इंसर्ट कर सकते हैं। इस पे और भी बातें मैं सोच बढ़ाने के लिए मैं इस पे और भी बातें करूंगा एक्स्ट्रा एडिशनली बाद में, अभी बस इतना थोड़ा सा। तीसरा सी जो है यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड है, varying load. Uniformly varying load का मतलब क्या है, मान लीजिए ये सिंपली सपोर्टेड है इस तरीके से, हो सकता है बीम में एक जगह से स्टार्ट जीरो से बढ़ते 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 ये W किलो न्यूटन पे जा सकता है। मतलब यहाँ पे जीरो लोड था, फिर बढ़ते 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 W पे गया। इसका मतलब ये यूनिफॉर्मली क्या हो रहा है, वेरी हो रहा है। हो सकता है यहाँ पे W1 से स्टार्ट हो करके और ये जीरो पे भी आ सकता है, इसको भी यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड बोलेंगे। हो सकता है यहाँ पे ये डब्ल्यू टू से स्टार्ट होकर के डब्ल्यू थ्री पे भी खत्म हो सकते हैं, ऐसा भी हो सकता है। इसको भी हम लोग यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड बोलते हैं। लोकेशन कहां पे होगा, कैसे होगा, ये बात की बातें हैं। मैं बस अभी लोड लोड के बारे में बात कर रहा हूं। अभी बीम का स्टेबिलिटी, कम लोड ज्यादा लोड के बारे में हम लोग बात नहीं करेंगे, अभी हम लोग इसको देखेंगे। फोर्थ जो है कंसंट्रेटेड मोमेंट के बारे में बात करते हैं। क्या है? कंसंट्रेटेड मोमेंट। कंसंट्रेटेड मोमेंट के बारे में हम लोग बात करते हैं। कंसंट्रेटेड मोमेंट का मतलब क्या है कि कोई एक पॉइंट पे डायरेक्ट मोमेंट ही कंसंट्रेट पे है। जैसे इस पॉइंट के ऊपर अगर मैं देखूं तो मैंने डायरेक्ट मोमेंट लगा दिया m किलो न्यूटन पर किलो न्यूटन मीटर का मोमेंट लगा दिया। या कपल मैंने समझाया था कि यहां से अगर ऐसा कहीं पे हो जाए, यहां पे फोर्स P, यहां से फोर्स P, तो ये भी एक तरीके से इसको रिजोल्व करोगे तो ये भी एक तरीके से मोमेंट जनरेट करेंगे। तो ये वाले कंडीशन और ये वाले कंडीशन दोनों को कंसंट्रेटेड मोमेंट पे ही हम लोग बात करते हैं। इसको क्या बोलते हैं? कंसंट्रेटेड मोमेंट। और एक चीज होता है यूडीएल, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मोमेंट भी होता है। यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मोमेंट का मतलब कोई भी एक पार्टिकुलर लेंथ पे ये मोमेंट जो होगा इस तरीके से जनरेट हो रहा होगा। दिस इज द एल वन, मान लीजिए एल वन। ये क्या है? W kilo newton metre per metre, ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मोमेंट है। क्या है? W kilo newton metre per metre. UDL मतलब मोमेंट होता है तो किलो न्यूटन मीटर। क्यों? अब थोड़ा सा मैं बात करता हूं। मोमेंट का मतलब यहां पे होता है मोमेंट फोर्स या load force into perpendicular distance. देसी भाषा में लोग समझेंगे, मतलब P into perpendicular length, P का किलो न्यूटन और L का मीटर, तो किलो न्यूटन मीटर, तो इसका किलो न्यूटन मीटर पर मीटर, एक मीटर, तो L1 में इंटू L से इतना। This is the types of load. तो मैक्सिमम टाइप ऑफ लोड यही यूज होंगे आपके पास। पॉइंट लोड हो जाए, यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड हो जाए, यूडीएल यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड हो जाए, ये इस तरीके से हो जाएंगे। ये वाले जो लोड आ रहे हैं यहां पे मैंने आपको समझाया था एल वाई टू और एल वाई टू, दो फोर्स, कपल मैंने समझाया था ना, दो फोर्स इक्वली एंड अपोजिट लगते हैं, तो यहाँ पे जो मोमेंट जनरेट होंगे इस पॉइंट के ऊपर, ये क्या होंगे, P इंटू एल जनरेट होंगे, दैट इज मोमेंट। तो P इंटू एल, इस पे और भी बातें, अभी तो शुरुआत है, अभी तो बेस में जगाया हूं आप लोगों को कि हम लोग को बेसिक चीजों के ऊपर कैसे कैसे ध्यान देना है, कितना हम लोग को कंसंट्रेट करना है। ये बिल्कुल जीरो लेवल से मैं इसको स्टार्ट किया हूं और बिल्कुल हाई लेवल पे हम लोग लेकर के इसको जाएंगे और बहुत अच्छे से देखेंगे कि क्या है। आई होप कि कभी भी दिक्कत आपको जिंदगी में कभी नहीं होगा shear force bending moment diagram का। एक फिगर है लास्टली जो मैंने सब बोला था उसमें सपोर्ट कंडीशन में वो फिगर है, आप थोड़ा सा देख लीजिए एक सेकंड के लिए, दस सेकंड के लिए देखिएगा। Roller support, pinned support, fix support, simply support, ठीक है, सिंपली सपोर्टेड है, फिक्स सपोर्ट है, vertical vertical load, pinned support या हिंज सपोर्ट के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे, पिंड सपोर्ट या hinge support, horizontal and vertical, horizontal and vertical, moment का कोई रिएक्शंस नहीं है तो रेसिस्टिंग लोड ही नहीं है। लोड रेसिस्ट, रेसिस्ट का मतलब जो रेसिस्ट कर रहा था वही तो रिएक्शन आ रहा था। इस तरीके से आप देख सकते हो, इस तरीके से ये है डायग्राम, हटा दीजिए। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग आएंगे कि शियर फोर्स होता क्या है, जनरेट कैसे होता है, बेंडिंग मोमेंट जनरेट कैसे होता है, आता क्या है, उसके बाद shear force, bending moment and ये सब हम लोग बात करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर के बारे में थोड़ा सा मैं बात करता हूं। नेक्स्ट लेक्चर में आपको मिलेगा, हम लोग डिस्कशन करेंगे कि शियर फोर्स क्या है, बेंडिंग मोमेंट क्या है, फिर शियर फोर्स डायग्राम के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम के बारे में बात करेंगे, फिर उसके बाद इन सब का बस बात बात करेंगे, थोड़ा सा बनाना स्टार्ट नहीं करेंगे। फिर हम लोग को एक रिलेशनशिप बनाना है, डेराइव करना है, relationship between loading diagram, loading और शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट, इन तीनों के बीच में एक रिलेशनशिप डेराइव करेंगे। फिर हम लोग देखेंगे कि इन रिलेशनशिप से क्या-क्या चीज आते हैं, कैसे हमें डिसाइड करना है कि कहां-कहां क्या-क्या करना है। ये मेन नेक्स्ट लेक्चर का ये फोकस्ड होगा, इस पे हम लोग बात करेंगे।
तो थोड़ा सा समझ में आया होगा, स्ट्रक्चर का बेस मैंने स्टार्ट किया है थोड़ा थोड़ा समझने के लिए, क्योंकि अचानक स्ट्रक्चर में मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन बताऊंगा तो समझ में नहीं आएगा, स्लोप डिफ्लेक्शन डायरेक्ट स्टार्ट करूंगा समझ में नहीं आएगा, इसलिए थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे हम लोग को इंप्रूव करते जाना है। ज्वाइंट में ही फंस जाते हैं लोग, सपोर्ट में फंस जाते हैं कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, इन इनडिटर्मिनेसी निकालते रहते हैं, समझ में नहीं आता इनडिटर्मिनेसी निकाल क्यों रहे हैं हम लोग। तो ये सब सब चीजों के लिए मैं थोड़ा सा स्टार्ट किया हूं। और मेनली जो फर्स्ट हम लोग यूज करेंगे वो कैंटिलीवर, सिंपली सपोर्टेड और ओवरहैंग के लिए, लेकिन ये चलता जाएगा, साथ साथ चलता जाएगा। जिस चीज के लिए जो चीज जरूरत होगा उसको पहले पढ़ेंगे, फिर उसके बाद जैसे shear force bending moment diagram खत्म करके ओवरहैंग तक, उसके बाद हम लोग डिफ्लेक्शन पढ़ेंगे, इनडिटर्मिनेसी डिटर्मिनेसी पढ़ेंगे, फ्रेम ट्रस का, फिर उसके बाद फिर से बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाना स्टार्ट करेंगे, फ्रेम का, कंटिन्यूअस बीम का, फिक्स्ड बीम का, सबका बनाएंगे। फिर उसके बाद कंप्लीट होगा सारा मेथड, उसके बाद हम लोग इस तरीके से स्ट्रक्चर कंटिन्यू इधर चलता रहेगा। ठीक है, मैं फिर से एक बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं, अच्छा नहीं लगता है बार बार बोलना, लेकिन फिर भी बोलना पड़ता है कि आप लोग लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें, और जो लोग फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और कोई भी चीजें आपको बतानी होगी, बत-, बोलनी होगी, पूछनी होगी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हमारे पास तक मिल जाता है, चीजें सब कुछ हो जाता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, बाकी और कोई भी किसी तरीके का कोई डाउट है तो कमेंट करके आप पूछ लेंगे, कॉल करके भी पूछ सकते हैं। लाइक कर दीजिए कीजिए अगर अच्छा लगता है तो, और नहीं अच्छा लगता है तो डिसलाइक भी कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। दो चार लोग हैं हमारे पास जो हमें खबर मिली है, नॉन सिविलियन है, वो डिसलाइक मारते रहते हैं, तो आप भी उस ग्रुप में ज्वाइन करना चाहते तो कर सकते हैं, लेकिन कमेंट करके बता दीजिएगा रीजन कि मैं डिसलाइक इसलिए कर रहा हूं, तो मुझे इंप्रूव करने का मौका मिलेगा, और कोई बात है नहीं। मैं हमेशा इंप्रूव करने की कोशिश करता हूं आपके लिए, ज्यादा से ज्यादा अलग-अलग तरीके से मैं आ-, आने की कोशिश करता हूं, चीजों को बेसिक से उठाना, उठाने की कोशिश करता हूं। बेसिक ही गड़बड़ होता है बच्चों को, इसलिए स्ट्रक्चर दिक्कत हो जाता है। ठीक है, कोई बात नहीं, shear force bending moment diagram अभी चलेगा, लंबा चलेगा, और खूब प्रैक्टिस करेंगे क्लास में ही, घर में आपको पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, सिर्फ और सिर्फ क्लास नोट्स पढ़ोगे, इस क्लास video lecture देखोगे, सब के सब डाउट क्लियर हो जाएंगे। आपको पता है इंट्रोडक्शन में मैंने कम से कम 30-35 क्वेश्चन करा चुके हैं। Introduction, introduction first topic structure, stress strain में हम लोग 35 क्वेश्चन सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराएं। तो आप सोच सकते हैं कि किस लेवल पे पढ़ रहे हैं। हम लोग का फोकस ही होता है ईएस के Previous year question, GATE के Previous year question और सिविल सर्विसेज के Previous year सब्जेक्टिव क्वेश्चन के ऊपर हावी होना, उसके उ-, उसके क्वेश्चन के थ्रू हम लोग का कॉन्सेप्ट जनरेट करना। पहले हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, फिर हम लोग ऐसे ये सब क्वेश्चन को हम लोग अटेम्प्ट करते हैं क्लास में। तो सिर्फ और सिर्फ video lecture आपके लिए सिलेक्शन के लिए दरवाजे खोलेंगे, इसी के ऊपर फोकस रखिए, आपका सिलेक्शन जरूर होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। और BMD SFD हम लोग अपने तरीके से पढ़ेंगे, हम लोग बुकिश लैंग्वेज में नहीं फंसेंगे। बुकिश लैंग्वेज में फंसने से क्या होता है, डिसमिस हो जाता है कॉन्सेप्ट। अपने एकदम देसी भाषा में हम लोग समझेंगे कि फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये है तो इसका ये है, ये क्यों आया वो भी हम लोग देखेंगे, कर्व क्यों हो रहा है, डिक्रीजिंग है स्लोप, इंक्रीजिंग है, पॉजिटिव है, निगेटिव है, सब कुछ हम लोग लॉजिकली देखेंगे कि क्या हो रहा है। ठीक है, तो आई होप आप बात को समझे होंगे। लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए और एंजॉय करते रहिए लेक्चर, और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन मिल जाए। Good luck, thank you so much.